Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. और Magnet Brains में आपका साथ देने के लिए हमारे साथ है एक से एक एक्सपर्ट्स Science के, इंग्लिश के, मैथ्स के। सभी का साथ होना ज़रूरी है, तभी तो हम हमारे एग्जाम्स में सारे एग्जाम्स में अच्छे नंबर ला पाएंगे, क्योंकि टुगेदर we can win. तो इसी अच्छी बात से शुरुआत करते हैं हम हमारे कंप्लीट Chapter Revision की, जो कि है चैप्टर नंबर 8 का। तो चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है winds, storms and cyclones, चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। तो वेल, इस Video में क्या-क्या है, तो इस Video में हमने वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर किए हैं जिसकी मदद से आप अपने एग्जाम्स में अच्छे नंबर ला सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप ये Video देखते हैं तो आप अगर जब ncert solution करें या एग्जाम्पलर का सॉल्यूशन करें या किसी भी तरीके का सॉल्यूशन जब आप करते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, तो अगर आप ये Video देखेंगे तो इस Video के बाद आप उन सॉल्यूशंस को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो फिर चलिए शुरुआत करते हैं चैप्टर नंबर 8 के रिवीजन की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस पूरे Video में मैंने कौन-कौन से टॉपिक्स कवर किए हुए हैं। तो आपको इसमें मिलेगा what is wind, wind क्या होती है, एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, एयर किस तरह से प्रेशर को एक्सर्ट करती है, air expand on heating, air जो है वो हीट होने पर एक्सपांड करती है, विंड करंट्स जनरेशन, किस तरह से विंड करंट जनरेट होते हैं, थंडर Storms and Cyclones के बारे में हम पढ़ेंगे, destructions caused by cyclones, thunderstorms and cyclones, effective safety measures and important points. इसके बाद हम देखेंगे कि साइक्लोन और थंडरस्टॉर्म्स के कारण क्या डिस्ट्रक्शंस होते हैं और कुछ इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स कौन-कौन से हैं जो कि साइक्लोन या थंडरस्टॉर्म्स में होने की कंडीशन में हमें ध्यान में रखना चाहिए। और इसके अलावा इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैं इसमें आपको डिस्कस करूंगी। तो सबसे पहले विंड की बात करें तो विंड क्या है? विंड को अगर हमें एक्सप्लेन करना है तो आप कैसे एक्सप्लेन करोगे? तो आप बोलोगे कि ये तो एयर के समान ही है, तो फिर इसे विंड क्यों कहते हैं? तो एयर क्या होती है? हमारे चारों तरफ एयर है। कैसे? हमारे चारों तरफ एटमॉस्फेयर है, और एटमॉस्फेयर क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ गैसेस, जिसको हम एयर ही कहते हैं। हमारे आसपास डिफरेंट तरीके की गैसेस हैं, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, ये सारी एयर जो है हमारे आसपास ही है, लेकिन ये हमें बहती हुई महसूस नहीं होती। ठीक है, एयर है तभी तो हम सांस ले पा रहे हैं, ठीक है, तभी तो हम रेस्पिरेशन कर पा रहे हैं। अगर एयर नहीं होगी तो हमारा दम घुटने लग जाएगा। इसका मतलब हमारे आसपास एयर है, गैसेस का जो कि एक क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है, या सॉल्यूशन आप ये कह सकते हो, एक, एक गैसेस का एक तरीके का कॉम्बिनेशन।
तो वेल ये जो एयर है जब मूव करने लग जाए, ठीक है, मूव करने लग जाए मतलब कि जब आपको ये महसूस होने लग जाए। अब एयर को आप देख तो सकते नहीं हो, अगेन एयर भी एक एनर्जी है जिसको विंड भी एक एनर्जी है, ठीक है, जिसको आप फील कर सकते हो। तो जब ये बहुत तेज़ी से एक जगह से दूसरी जगह जाती है तो आपको ये फील होना शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि आपको लगेगा कि हाँ यहाँ से हवा आ रही है, यहाँ से एयर आ रही है, या फिर यहाँ बहुत तेज़ी से यहाँ पर एयर पास हो रही है क्योंकि सारी चीज़ें जो है वो उड़ चुकी हैं। तो that means कि जब एयर जो है वो मूविंग होती है तो हम उसे कहते हैं विंड, ठीक है। गैशियस फॉर्म में एटमॉस्फेयर में जो गैसेस होती है उसको अपन एयर कहते हैं, और जो एयर मूवमेंट के फॉर्म में होती है, जब वो बहुत तेजी से मूव करना शुरू कर देती है तो हम उसे कहते हैं विंड, है ना। सब एक दूसरे से रिलेटेड है, पर उसको मतलब सब चीजें एक ही हैं, लेकिन हम उन्हें अलग-अलग नाम दे देते हैं उनकी अलग-अलग स्टेट से। जब वो बिल्कुल आपको महसूस ना हो, एक, एक जगह पर हो तो हम उसे एयर कहेंगे। जब गैसेस के फॉर्म में देखें तो आप उसको गैसेस कहोगे, कॉम्बिनेशन देखोगे कि कौन-कौन सी एयर का कॉम्बिनेशन है तो हम उसको गैसेस कहेंगे, ठीक है। और जब वो मूव करे बहुत तेजी से तो हम उसे विंड कहते हैं। तो विंड क्या है? Wind is nothing but moving air. Wind, wind का मतलब क्या होता है? जो कि मूव करे, है ना। अब एयर का मूवमेंट होता कैसा है? अब एयर जो है वो आप देखते होंगे कि हर जगह से नहीं, आपको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एयर बहती हुई दिखती होगी। कैसे? जैसे आप अगर कहीं खड़े हुए हैं और बहुत तेज हवा चल रही है तो आप पेपर को इस तरह से ड्रॉप करके देखोगे तो वो किसी एक डायरेक्शन में जाएगा। ऐसा तो नहीं कि पहले वहां गया फिर यहाँ आया फिर यहाँ गया, नहीं। आप देखते हो कि जैसे ही आप उसको ऐसे ड्रॉप करते हो तो वो एक डायरेक्शन में चला जाता है। उसी तरीके से जब हवा चलती है तो आप देखते होंगे कि पेड़ जो है वो एक साइड पर झुक जाते हैं, क्योंकि एयर जो है वो एक जगह से कहीं दूसरी जगह जा रही होती है। तो जो एयर है वो कैसे बहती है? एयर बहती है हाई प्रेशर पॉइंट से लो प्रेशर पॉइंट तक, है ना। अब ये जो एयर है या जो विंड है ये क्या है? एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, और एनर्जी हमेशा ही मैक्सिमम टाइप ऑफ एनर्जी जो है वो हाई प्रेशर पॉइंट से लो प्रेशर पॉइंट की तरफ ही जाती है, या फिर जिस भी एनर्जी का हाई पॉइंट जिस भी टर्म्स में हो तो उस हाई पॉइंट से लो पॉइंट की तरफ जाएगी। जैसे आपने हीट एनर्जी के बारे में पढ़ा था, हीट एनर्जी कहाँ से कहाँ ट्रांसफर होती है? ज्यादा हॉट ऑब्जेक्ट से लो टेम्परेचर ऑब्जेक्ट की तरफ, है ना, मतलब कि गर्म जगह से थोड़ी ठंडी जगह की तरफ आपकी हीट बहती है। उसी तरीके से जो एयर है वो हाई प्रेशर पॉइंट से लो प्रेशर पॉइंट की तरफ बहती है। अब ये हाई प्रेशर पॉइंट क्या होता है और लो प्रेशर पॉइंट क्या होता है? तो जहां पे प्रेशर का मतलब क्या होता है? एक तरीके का दबाव, है ना, किसी तरीके का फोर्स जो कि किसी जगह पर लग रहा हो, है ना। अब एयर का भी प्रेशर होता है, ठीक है, एयर का भी दबाव होता है, ये तो हम महसूस करते भी हैं। कैसे महसूस करते हैं? जब हम एक किसी ऐसी जगह पर खड़े हो जहां बहुत तेज आंधी चल रही है तो आप देखते हो कि आप अपनी जगह से हल्का सा डिस्प्लेस हो जाते हो। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एयर ने आपको आगे आकर के धक्का दिया। That means कि एयर का दबाव आपकी बॉडी के ऊपर पड़ा, एयर का प्रेशर आपकी बॉडी के ऊपर पड़ा और आप अपनी पोजीशन से हट गए, ठीक है। तो इसका मतलब एयर में भी प्रेशर होता है। तो वो सारे प्रेशर पॉइंट्स जहां पर एयर का दबाव या प्रेशर कम हो उसे अपन लो प्रेशर पॉइंट कहते हैं, और जहां पर एयर का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है, मतलब एयर बहुत ज्यादा फॉर्म में हो, बहुत ज्यादा अमाउंट में हो, वहां पर उसे कहते हैं हाई प्रेशर पॉइंट। अब ये हाई प्रेशर पॉइंट और लो प्रेशर पॉइंट बनते कैसे हैं और एग्जैक्टली क्या होता है इसको अपन आगे डिस्कस करते हैं। अभी सिर्फ हम विंड के बारे में समझ रहे हैं, तो आप बता दीजिए सबसे पहले तो कि विंड क्या होता है। Wind is nothing but moving air. The air movement is always from high pressure to low pressure area, या फिर आप ये भी लिख सकते हो कि the wind movement is always from high pressure to low pressure area, ठीक है। Area that consist of warm air have low pressure because the warm air rises. The areas are known as the low pressure system, ठीक है। अब ऐसे एरिया जहां पर गर्म हवाएं होती हैं वहां पर ये लो प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो जाता है। कैसे क्रिएट हो जाता है जरा इस बात को समझिए। तो मैंने आपको जो लास्ट चैप्टर पढ़ाया था उसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी, हीट वाले चैप्टर में ही हमने पढ़ा था कि जो आपकी सरफेस होती है, ठीक है, अगर अपन सरफेस की बात करें तो सरफेस जो है वो सनलाइट में या सन की एनर्जी पर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, जल्दी गर्म हो जाती है, जल्दी वार्म हो जाती है। जितनी जल्दी गर्म होगी तो इसका मतलब क्या कि इसके आसपास जितनी भी एयर मौजूद है वो भी उतनी ही जल्दी गर्म होगी। और कोई भी चीज़ जब गर्म होती है, है ना, चाहे वो पानी हो चाहे एयर हो, कोई भी चीज़ जब गर्म होती है तो वो एक्सपांड होती है, ठीक है। एक्सपांड होगी तो वो हल्की होती जाएगी और हल्की होगी तो ऊपर की तरफ उठती जाएगी। जैसे कि आप बलून को एयर जब आप ब्लो करते हो बलून के अंदर, तो आप देखते हो कि उसका एरिया एक्सपांड होता जाता है, वो हल्का हो जाता है। हल्का हो जाने की वजह से अगर आप उसे छोड़ोगे तो वो ऊपर नीचे कहीं पर भी क्या होने लग जाता है, उड़ने लग जाता है या इधर से उधर जाने लग जाता है। तो that means कि जब भी किसी चीज़ में हीट पड़ती है तो वो एक्सपांड होता है और वो उसके जो मॉलिक्यूल्स है वो एक्सपांड होते हैं, वो हल्के हो जाते हैं और ऊपर की तरफ उठने लगते हैं। तो भाई यहाँ पर हीट एनर्जी थी सरफेस पर और सरफेस की जितनी भी एयर थी वो गर्म हो गई और ऊपर की तरफ उठने लगी, है ना। क्या हो गई, ऊपर की तरफ उठने लग गई।
तो इसका मतलब यहाँ पे ये जो एरिया है, यहाँ की एयर ऊपर चली गई तो यहाँ वैक्यूम क्रिएट हो गया। वैक्यूम क्रिएट हो गया मतलब हवा की कमी हो गई, थोड़ी एयर कम हो गई। इसका मतलब यहाँ पे जो पहले एयर का दबाव था, एयर का जो प्रेशर था, जितना खचाखच यहाँ एयर भरी हुई थी, अब वो एयर कहाँ चली गई, ऊपर उठ के चली गई। तो इसका मतलब ये पॉइंट कैसा हो गया, लो प्रेशर। लो प्रेशर का मतलब जहाँ पे एयर का कंटेंट कम हो गया हो, है ना। तो ये बन गया आपका लो प्रेशर पॉइंट। आई बात समझने? तो यही होता है लो प्रेशर पॉइंट, जहाँ से हवाएँ आने की आ, आती हैं, जहाँ पर आती हैं, that means कि कहीं किसी और पॉइंट से विंड आएगी और इस जगह को फिल करने के लिए यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। इसीलिए हाई प्रेशर पॉइंट से लो प्रेशर की पॉइंट की जगह हवाएँ आती हैं या winds आती हैं, क्योंकि वहाँ पर खाली जगह होती है, उस खाली जगह को फिल करने के लिए वो हवा हाई से लो आएगी। तो लो प्रेशर पॉइंट समझ गए आप क्या होता है कि ये किस तरह से क्रिएट होता है, ठीक है। तो likewise places with the high pressure are known as the high pressure system. अब ये तो अपन ने सरफेस की बात करी, अब ज़रूरी नहीं है कि सरफेस पर हमेशा लो प्रेशर हो, कभी-कभी हाई प्रेशर भी हो सकता है। जैसे ठंडी जगह पर, ठंडी जगह पर क्योंकि हीट नहीं होगी तो वहाँ की एयर कैसी होगी, भारी होगी, तो वहाँ पर क्या होगा, मान लीजिए वार्म प्लेस है, ठीक है, तो यहाँ पर तो लो प्ले आपका कैसी थे, ठीक है, यहाँ पर कैसा पॉइंट था, लो प्रेशर पॉइंट था। लेकिन वहीं पर अगर अपन कोल्ड प्लेस की बात करें, थोड़ी सी ठंडी जगह की बात करें, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे सरफेस जल्दी गर्म नहीं होगी, गर्म नहीं होती है तो वहाँ की एयर जो है वो यहाँ पर पूरी तरीके से फिल रहेगी, ठीक है, मतलब यहाँ यहाँ पूरी तरीके से एयर का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, ज़्यादा प्रेशर होगा। तो भाई ये जो खचाखच भरी हुई है तो ये जिनको जैसे ही जगह मिलती है तो वो तुरंत दौड़ करके वहाँ चली जाती है। जैसे कि अगर आपकी बस भरी हुई है एकदम, ठीक है, और जैसे ही एक सीट खाली होती है तो तुरंत सब लोग कोशिश करते हैं कि भाई हम उस सीट पर जाकर के बैठ जाएँ। उसी तरीके से क्या होता है कि ये जो हाई प्रेशर एरिया की जो एयर्स हैं या विंड है, वो in a form of wind, जो हाई प्रेशर एयर की जो एयर्स हैं वो क्या करती हैं, विंड के फॉर्म में फिर हाई प्रेशर से तुरंत से कहाँ आने की कोशिश करती है, लो प्रेशर पर। इसलिए क्या होता है, इसलिए जो विंड है वो हमेशा ये देखी जाती है कि वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर पॉइंट की तरफ मूव करती है, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रहेंगे अब आपको विंड के बारे में कि विंड एक्चुअल में क्या होती है और वो कहाँ से कहाँ बहती है। तो wind is nothing but moving air. The air movement is always from high pressure to the low pressure point या high pressure area to the low pressure area. Area that consists of warm air have low pressure because the warm air rises, ठीक है। <clears throat> तो वो सारे एरियाज जो कि आपके गर्म हवाओं से मिले हुए रहते हैं, जहाँ पर थोड़ी सी गर्मी रहती है वहाँ पर वार्म एयर रहती है, और ये जो वार्म एयर है वो लो प्रेशर एरिया को क्रिएट करती है क्योंकि वो ऊपर की तरफ उठ जाती है। These areas are known as low pressure system.
And likewise place high air pressure are known as place, uh, places with high high air pressure are known as high pressure system. Clear? तो भाई यहाँ तक तो हम समझ गए हैं कि विंड क्या है। क्लियर? तो यही हमें पहला पॉइंट पढ़ना था विंड के बारे में, ठीक है। अब अपन Storms और Cyclones के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और पॉइंट्स डिस्कस करते हैं कि एयर किस तरह से प्रेशर को एग्जर्ट करती है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि how air exerts pressure, ठीक है। So the surface of the earth is surrounded by the thick layer of air, है ना। अब आपको तो पता ही है, जैसा मैंने आपको अभी डिस्कस किया कि हमारी जो अर्थ है उसके चारों तरफ एटमॉस्फेयर ही एटमॉस्फेयर है, है ना। अगर अपन अर्थ से ऊपर जाएं, कहीं ऊपर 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 अपन चलते जाएं, ठीक है, तो क्या होगा, ये एटमॉस्फेयर जो है वो धीरे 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 कम होने लग जाता है और स्पेस में पहुंचकर ये जो एटमॉस्फेयर है वो खत्म हो जाता है। That means कि स्पेस में कुछ भी नहीं है, ना गैसेस है ना वाटर है, कुछ भी नहीं, वैक्यूम ओनली, खाली, ठीक है। तो भाई ये जो एटमॉस्फेयर है, जैसे जैसे आप नीचे आते जाते हो आपकी अर्थ पर ये एटमॉस्फेयर बढ़ता जाता है, है ना। और हमारे आसपास तो एटमॉस्फेयर ही एटमॉस्फेयर है। That means कि हमारे आसपास एटमॉस्फेयर बोला जाए, that means कि हमारे आसपास एयर ही एयर है, जो कि डिफरेंट गैसेस का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो ये जो एयर है ये एक तरीके का प्रेशर जो है वो अर्थ की सरफेस पर एग्जर्ट करती है, है ना। अब कैसे एग्जर्ट करती है, तो जब भी एयर विंड के फॉर्म में एक जगह से दूसरी जगह आती है, या फिर आप ये देखो कि ज़रूरी नहीं कि विंड के फॉर्म में एक जगह से दूसरी जगह आए तभी प्रेशर लगे, वो प्रेशर तब आप फील करते हो, है ना। लेकिन आप ये समझिए कि एयर हमारे आसपास है, इसका मतलब हमारे चारों तरफ एयर का दबाव बना हुआ है, लेकिन हमारे वेट के कंपैरिजन में एयर का जो प्रेशर है, जो एयर का वेट हमारी बॉडी पर लग रहा है, वो इतना ज़्यादा नहीं है कि वो हमें कुछ भी मूवमेंट करे हमारी बॉडी के ऊपर, या हम उसकी वजह से कुछ भी हिल डुल पाए, तो इसलिए हम उस प्रेशर को महसूस नहीं करते। लेकिन जब ये एक्सेस अमाउंट में हो जाता है तो हम उस प्रेशर को महसूस करते हैं। तो हमारे चारों तरफ एयर ऑलरेडी है जिसका प्रेशर हर बॉडी पर हर वक्त लगता रहता है, ठीक है। जैसे कि आपको मैं एक एग्जाम्पल बताऊं, मान लीजिए कि एक स्केल रखा हुआ है जो कि आधा टेबल पर है और आधा हवा में है, ठीक है। मान लीजिए कि इस तरह से, ठीक है, ये टेबल है तो ये आधा कहाँ है, आधा तो टेबल के ऊपर है लेकिन आधा इधर है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने किया कि इसके ऊपर एक रोल करके पेपर रख दिया, ठीक है, पेपर को रोल करके, और अगर मैं यहाँ से इस तरह से अपना हाथ मारूंगी तो क्या होगा, ये जो पेपर है वो गिर जाएगा। अब जब मैं पेपर को ओपन करके इसके ऊपर रखूंगी तो क्या होगा, ये जो पेपर है इसको इस तरह से अगर आप यहाँ से ऐसे टच करोगे ना तो भी पेपर जो है वो इधर उधर नहीं जाएगा। ऐसा क्यों? पहले आपने रोल कर दिया था पेपर को, तो पेपर को रोल कर देने की वजह से ये इसके ऊपर रखा हुआ था, तो मतलब सिर्फ इतने पॉइंट पर प्रेशर लग रहा था, ठीक है। अब जब आपने फैला दिया पेपर को, ठीक है, तो उसके हर पॉइंट पे एयर प्रेशर लगा, जिसकी वजह से जो स्केल को आपने थोड़ा सा ऐसा जब डिफ्लेक्ट किया तो वो अपनी जगह से पेपर नहीं हटा। इसका मतलब हर बॉडी पर हर टाइम पर एयर का प्रेशर लगता है। इस प्रेशर को हम बस तब महसूस कर पाते हैं जब विंड जो है, एयर जो है in a form of wind बहे और बहुत स्ट्रॉन्ग प्रेशर के साथ, है ना। So we all have to bear this force of air on us and our body is adapted to live under this force. हम सभी के ऊपर यही फोर्स लगता है और हमारी बॉडी को यही फोर्स के साथ में रहना होता है, क्योंकि हमारे ऊपर कहीं ना कहीं फोर्स लगा हुआ है जिसके साथ हम चलते आ रहे हैं। एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स और आपका ये एयर तो है ही, ठीक है। So if we measure the amount of this force over a unit area, है ना, अगर अपन क्या निकालें कि एक यूनिट एरिया में कितना फोर्स लग रहा है तो हम उसे कहते हैं प्रेशर और प्रेशर एक्सर्टेड बाय एयर, ठीक है। तो एयर प्रेशर को अगर एक्सप्लेन करना है तो अपन कैसे एक्सप्लेन करेंगे? The amount of force over unit area, it is called the pressure, और the pressure exerted by air on all bodies at all times in all direction is called the air pressure, ठीक है। तो ये तो अपन थोड़ा सा अपने डेफिनेशन वे में इसको समझा देंगे कि एक पर यूनिट एरिया में जितना फोर्स लगता है उसे हम एयर प्रेशर कहते हैं। <clears throat> या फिर हम ये समझ सकते हैं कि किसी भी बॉडी पर उसके हर डायरेक्शन पर, हर पार्ट पर, हर टाइम पर एक तरीके का प्रेशर लगता है जो कि एयर का प्रेशर होता है। क्योंकि जैसे मैंने इस पेन को ऐसे रखा हुआ है तो इस पेन के चारों तरफ प्रेशर लग रहा है एयर का, क्योंकि एयर यहाँ से भी आ रही है, यहाँ से भी आ रही है, मतलब इसके पूरे पूरी डायरेक्शंस में क्या लग रहा है, एयर का प्रेशर। उसी तरीके से मैं यहाँ खड़ी हुई हूँ तो मेरे चारों तरफ मुझे एयर का प्रेशर फील हो रहा है। तो एयर प्रेशर क्या है? A pressure exerted by air on all bodies at all times in all direction is known as, is called as air pressure. Okay. The air inside a balloon exert the pressure in all direction and makes it blow up. जैसे इसको आपको समझना हो कि कैसे हर डायरेक्शन में एयर का प्रेशर लगता है, तो जैसे आप जब बलून के अंदर एयर का प्रेशर डालते हो, एयर को डालते हो, तो ये जो बलून है वो क्या होने लग जाता है, ये एक्सपांड होना शुरू हो जाता है, फूलना शुरू हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आप एयर डाल रहे हो, तो ये एयर क्या करती है, हर डायरेक्शन में हर टाइम पर एक जैसा फोर्स डालती है, उसी के कारण बलून जो है वो फूल जाता है। और ऐसा ही प्रेशर हमारे ऊपर हर टाइम पर लगा हुआ होता है, ठीक है। सो, आपने इस एयर प्रेशर को कब कब फील किया होगा, जरा आप थोड़ा एक बार कुछ एग्जांपल्स देख रहे हैं। Air opposes the motion of moving object. अब एक और बात कि एयर जो है वो मूविंग ऑब्जेक्ट के मोशन का अपोज करती है, ठीक है, मोशन का अपोज करती है, कोई नई चीज है क्या? नहीं, ये वही चीज है कि एयर हर बॉडी पर प्रेशर लगा रही है।
तो आपको बस पॉइंट याद करना है कि पहली चीज तो कि एयर क्या है। अब एयर प्रेशर एक्सर्ट करती है तो उसको आप डिफाइन कर दीजिए कि किस तरह से एक्सर्ट करती है, कि हर बॉडी पर, हर टाइम पर, हर डायरेक्शन में करेगी, ठीक है। ये जो एयर है वो क्या करती है, किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट के ऊपर एक अपोजिट फोर्स लगाती है, आप ये समझ सकते हो। कैसे? मान लीजिए कि आप एक ऐसी दिन में अपनी बाइसिकल चला करके जा रहे हैं जब बहुत तेजी से हवा चल रही है, ठीक है। अब आप अचानक से उस डायरेक्शन में चले गए जहां से हवा का डायरेक्शन ऐसा था और आप जा रहे थे सीधे, है ना, हवा आ रही है इस तरफ से, तो क्या होगा, बहुत तेजी से अगर हवा चल रही है, winds चल रही है, तो आप देखोगे कि आप जब बाइसिकल चलाते हो तो आपको चलाने में दिक्कत होती है। क्यों? क्योंकि एक अपोजिट फोर्स आपको सामने से लग रहा है, वो आपको पीछे की ओर धक्का दे रहा है एयर का प्रेशर, और आप कहाँ जाना चाहते हो, आगे, तो इस वजह से आपको थोड़ी डिफिकल्टी महसूस होती है, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई भी चीज़ जब चल रही होती है तो उस मूविंग ऑब्जेक्ट के मूवमेंट को रोकने के लिए, उसको अपोज करने के लिए एयर एक प्रेशर लगाती है। या सिंपल से शब्दों में समझे तो एयर तो इस डायरेक्शन में आ रही है, एयर इधर, इधर से फोर्स लग रहा है, और अगर आप उसको तोड़ने के लिए आगे की तरफ जाओगे तो आपको ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, डिफिकल्टी महसूस होगी, है ना। तो इससे एक पॉइंट निकल करके आया कि air opposes the motion of moving object. Okay, so you find it easier, easier to row, row the boat when the wind is blowing behind you. अब आप देखते होंगे कि कई बार आप छोटी सी अपनी कागज़ की बोट बनाते हैं और उसको पानी में चलाते हैं तो किस डायरेक्शन में आसानी से जाती है वो, जहाँ पर हवा चल रही हो या पानी की लहरें उसको आगे की तरफ धक्का दे रही हो, है ना। या फिर अगर अपन किसी बोट में बैठे हुए हैं, नाव में बैठे हुए हैं, तो हमें उस डायरेक्शन में चलना में ज़्यादा आसानी होती है जिस डायरेक्शन में हवा आ रही होती है। मतलब जिस डायरेक्शन हम ऐसे डायरेक्शन में जाएंगे अगर विंड आपके पीछे से आ रही, ताकि आपको नाव को चलाने में आसानी हो। साथ ही साथ the wind coming from the back help in flying kite. अब आपने कई बार पतंग उड़ाई होगी, कई स्टूडेंट्स ने, किसी ने नहीं उड़ाई होगी तो ट्राई करिए कि जब आप पतंग को किस डायरेक्शन में उड़ाओगे, मान लीजिए कि हवा आ रही है यहाँ से, तो आप इस डायरेक्शन में खड़े होकर अपनी काइट को उड़ाओगे, ताकि क्या हो, यहाँ से हवा का प्रेशर उसके ऊपर लगे और वो आसानी से उसके प्रेशर से, उसके धक्का लगते हुए वो आसमान में आसानी से उड़ सके, है ना। तो when you suck from the straw the liquid rises in it. अब इसी तरीके से एयर कैसे होती है, आपके माउथ से भी आप एयर ही क्या करते हो, या तो आप ग्लास के अंदर आप जब एयर को छोड़ते हो तो बबल्स बनते हैं, और उसी एयर के प्रेशर से आप क्या करते हो, स्ट्रॉ से किसी भी लिक्विड को या किसी भी अपने फेवरेट जूस को पीते हो। कैसे? जैसे ही आप ऊपर की तरफ करते हो, क्या करते हो, अपनी एयर को ऊपर की तरफ खींचते हो तो जो लिक्विड है वो भी ऊपर आ जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो एयर है वो कहाँ है, ऊपर के डायरेक्शन में उसको खींच रही है, ठीक है, क्योंकि आपने प्रेशर ऊपर लगाया हुआ है तो लिक्विड भी ऊपर आ जाएगा।
So the medicine enters the syringe when a piston is pushed out. इसी तरीके से आपने देखा होगा कि किसी सिरिंज से अगर किसी को मेडिसिन लग रही होती है तो आपने देखा कि पिस्टन जैसे ही पुश करते हैं, तो किस लिए होता है पिस्टन पुश? क्योंकि उसके अंदर एयर होती है, एयर आगे की तरफ प्रेशर लगाती है और जो भी मेडिसिन सिरिंज के अंदर होती है वो हमारी बॉडी में आ जाती है। क्लियर? तो ये तो आपने सारी चीज़ें एयर के प्रेशर के बारे में फील की होंगी। So air pressure is the measure of the weight of air above us in the atmosphere. तो एयर प्रेशर क्या होता है? एयर का वो वेट जानना जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में है। Air pressure changes with the weather. अब ये जो एयर का प्रेशर है, अगर अपन एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात करें, एटमॉस्फेरिक एयर की बात करें, तो वो तो वेदर के अकॉर्डिंग चेंज होगी ही होगी। अगर कोई सनी डे है, नॉर्मल सा डे है, तो उसमें एयर प्रेशर कम होगा। रेनी डे है तो बहुत तेज़ हवाएं चल रही है तो एयर प्रेशर चेंज हो जाएगा कभी कभी, है ना। तो डिपेंड करता है कि भाई क्या वेदर कंडीशन है, उस हिसाब से एयर का जो प्रेशर है एटमॉस्फेयर में वो बना हुआ रहता है। High pressure happens when cold air pushes down, usually bringing fine weather. अब हाई प्रेशर का एरिया क्रिएट होता है जब ठंडी हवाएं नीचे की तरफ आती है, हमारे ऊपर दबाव डालती है, हमारे एटमॉस्फेयर में नीचे की तरफ आती हैं, तो इससे हाई प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है। और ठंडी हवाएं नीचे आएंगी तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, जब ठंडी हवा नीचे आएगी तो आपको मौसम कैसा लगता है, अच्छा लगता है ना। जैसे बारिश का मौसम है तो आप देखते हो कि ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं तो हमें अच्छा फील होता है, है ना। क्यों होता है? क्योंकि ठंडी हवाएं जो है वो नीचे की तरफ आती हैं, है ना। तो जब बहुत सारी चीज़ें आपके नीचे की तरफ आ जाएं, इसका मतलब बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी अर्थ पर एक प्रेशर डाल रही है ऐसी डायरेक्शन में, तो उसको आप हाई प्रेशर पॉइंट कहोगे। Low pressure happens when warm air rises up to make clouds and rain. अब वार्म एयर कब होगी? जब आपका गर्मियों का समर का टाइम हो, तो आप देखते हो कि हीट एनर्जी के कारण जो आपकी एयर है वो ऊपर की तरफ उठने लग जाएगी, क्योंकि गर्म हो गई है तो एक्सपांड हो गई है। अब ऊपर की तरफ उठ के करती क्या है, तो आपने देखा होगा कि क्लाउड फॉर्मेशन जो है वो एयर के ऊपर उठने से ही होता है, क्योंकि गर्म एयर क्या करती है, गर्म एयर जो है वो पानी को एवोपरेट करेगी, है ना। उसके एवोपरेशन से वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होकर के इन हवाओं के साथ ऊपर जाएगा, ऊपर जाके हल्का सा आ, क्या करेगा, क्लाउड फॉर्मेशन और रेन हो जाती है, है ना। तो ये हाई प्रेशर पॉइंट और लो प्रेशर पॉइंट की वजह से क्या होता है भाई, हाई प्रेशर पॉइंट जो है उसकी वजह से क्लाउड फॉर्मेशन, आपके ठंडी ठंडी हवाएं आप फील करते हो, मौसम थोड़ा सूदिंग फील करते हो। लो प्रेशर पॉइंट की वजह से क्लाउड और रेन फॉर्मेशन होता है, है ना। चलिए, तो भाई एयर प्रेशर के बारे में आप अब मेरे ख्याल में समझ चुके हो कि एक तरीके का एयर का वेट जो कि हमारे एटमॉस्फेयर पर लगता है, या एक ऐसा प्रेशर जो हम हर टाइम पर हमारी बॉडीज में हर डायरेक्शन में होता है, और कभी-कभी हम इसको जब वो एयर का प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाए तो हम उसे फील भी करना शुरू कर देते हैं।
ठीक है, इसके अलावा हमने देखा कि जो एयर का प्रेशर है वो मोशन वाली कोई भी चीज़ अगर होती है, कोई चीज़ मोशन में होती है तो उसका अपोज भी करती है। ठीक है, so we can define pressure of air as the force exerted by atmosphere on a unit area. तो अगर सिंपल से सब शब्दों में कहें तो एयर क्या है? Air is the pressure of, air is the force exerted by the atmosphere. Atmosphere से लगने वाला एक तरीके का फोर्स हमारे पर यूनिट एरिया पर, ऑन अ यूनिट एरिया, है ना। This pressure due to the air is called the atmosphere pressure. अब ये क्योंकि एटमॉस्फेयर से लगने वाला प्रेशर है तो इस एयर प्रेशर को हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर या एटमॉस्फेयर प्रेशर भी कहते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया कि एयर प्रेशर क्या है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है, अभी तक अपन ने कौन कौन से पॉइंट डिस्कस कर लिए? अभी तक हमने आपको बता दिया कि Winds क्या होती हैं, एयर प्रेशर के बारे में हम समझ चुके हैं और एयर प्रेशर किस तरह से हमारी बॉडी पर लगता है, कब हम उसे फील करते हैं और क्या हमेशा होता है। तो जी हाँ, हमेशा हमारे चारों तरफ, हर ऑब्जेक्ट के चारों तरफ एयर है। That means कि हर बार हम प्रेशर हमारे ऊपर लगता ही है जिसके साथ हम इस दुनिया में रहते हैं। ये प्रेशर बस तब हमें फील होता है जब प्रेशर जो है हमारी बॉडी वेट से ज़्यादा हो जाए। ऑब्वियस सी बात है, कोई चीज़ अगर भारी है तो उस पर इतनी ही तेज़ी से कोई चीज़ आएगी, उतनी ही वेट की प्रेशर की कोई चीज़ आएगी, तभी वो अपनी जगह से डिस्प्लेस होगी। ठीक है, चलिए तो ये पॉइंट्स के बाद अब आगे आगे चलते हैं हमारे अगले इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ, वो है एयर एक्सपांड्स ऑन हीटिंग। ठीक है, अब देखिए हर एक चीज़, चाहे वो पानी हो, चाहे वो गैस हो, चाहे वो सॉलिड्स हो, हर एक चीज़ मॉलिक्यूल से मिलकर के बनी हो। तो हर चीज़ बनी होती है, जैसे कि हमने हीट के कॉन्सेप्ट में पढ़ा था कि सॉलिड्स मॉलिक्यूल से मिलकर बनते हैं, आपकी गैसेस मॉलिक्यूल से मिलकर बनी होती है, लिक्विड मॉलिक्यूल से मिलकर बनी होती है। तभी तो जब अपन हीट देते हैं तो सॉलिड में हीट कैसे ट्रांसफर होती है, एक पार्टिकल से पार्टिकल, एक मॉलिक्यूल से मॉलिक्यूल होते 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 एंड तक जाती है। उसी तरीके से जब आप हीट करते हो लिक्विड को, जैसे पानी को जब आप हीट करते हो तो पहले नीचे के पार्टिकल्स गर्म होते हैं, नीचे के मॉलिक्यूल्स गर्म होते हैं, वो हल्के होते हैं तो ऊपर जाते हैं, उसकी जगह दूसरे आ जाते हैं और इस तरह से पूरा पानी जो है एक सर्कुलेशन में गर्म हो जाता है। वैसे गैसेस के साथ में होता है, कैसे कि गैसेस में भी पार्टिकल्स हैं, गैसेस में भी मॉलिक्यूल्स हैं, तो जो गैस नीचे की तरफ है जब वो जल्दी वार्म अप हो जाएगी तो क्या होगा, उसके भी मॉलिक्यूल क्या होते हैं, एक्सपांड हो जाते हैं। अब ये जो कॉन्सेप्ट है इसको आप और बेहतर तरीके से जब आप एटम्स, मॉलिक्यूल इनके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे ना अपनी नाइन्थ क्लास में, तब आपको ये कॉन्सेप्ट और समझ में आएगा। लेकिन अभी मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि मॉलिक्यूल्स का मतलब क्या होता है कि हर एक चीज़ ना छोटे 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 पार्टिकल से मिलकर के बनी हुई है, आप इतना समझिए। और जब आप उस पार्टिकल को क्या करते हो, हीटअप करते हो, तो ये पार्टिकल क्या आपस में बिल्कुल बंधे हुए हैं, है ना, एकदम जुड़े हुए हैं टाइटली। अब जैसे ही उनको एनर्जी मिलती है तो फूल जाते हैं, वो खा के मोटे हो जाते हैं और क्या हो जाते हैं, आओ दूर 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 बिखर जाते हैं, हल्के हो जाते हैं एक गुब्बारे की तरह, है ना। और फिर हल्के हो जाएंगे तो ऊपर की तरफ चले जाएंगे। तो वैसे ही एयर का जो मॉलिक्यूल्स होते हैं जब वो हीटअप होते हैं तो वो अपने एक दूसरे से जो टाइटली एटम्स के साथ बाउंडेड होते हैं वो टूट जाते हैं और एक्सपांड हो जाते हैं, और एक्सपांड हो जाने की वजह से ये यहाँ वहाँ फैलना शुरू कर जाते हैं, ठीक है। तो क्या समझोगे इस पॉइंट को कि जब भी आप एयर को हीटअप करते हो तो उसके जो मॉलिक्यूल है वो एक्सपांड हो जाएंगे, एक्सपांड हो जाएंगे that means कि हल्के हो जाएंगे और अपनी जगह से ऊपर की तरफ उठने लग जाएंगे। आप तो बस बलून का एग्जाम्पल याद रखना, बलून में जब आप एयर डाल दोगे तो क्या होगा, वो फूल जाएगा और हल्का होकर के हवा में यहाँ वहाँ उड़ने लग जाएगा, ठीक है। So you know that in gaseous, gaseous state particles of matter are loosely packed, ठीक है। तो पार्टिकल्स जो होते हैं गैसियस स्टेट में, मतलब देखिए सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है, ये तीन स्टेट्स हैं। जब कोई भी चीज सॉलिड फॉर्म में होती है that means कि उसके अंदर के जो पार्टिकल्स हैं, है ना, पार्टिकल मतलब ये जो एटम मॉलिक्यूल की मैं बात कर रही हूँ, ये सारे पार्टिकल बहुत ही टाइट होते हैं। ये थोड़े कम टाइट होते हैं लिक्विड के केस में, और गैस के केस में तो ना और ही कम, आ, बिल्कुल एकदम लाइट रहते हैं। मतलब एक दूसरे का जब हाथ पकड़े रहता है ना सॉलिड, तो एकदम ऐसे पकड़े रहते हैं, लिक्विड के फॉर्म में ऐसा और गैस के फॉर्म में कुछ ऐसे रहते हैं। अब अगर आपने ऐसे पार्टिकल्स जो कि ऑलरेडी लूजली बाउंडेड हैं, ऑलरेडी अपने आप एक दूसरे का हाथ बस ऐसे टच किए हुए हैं, अगर आपने उसको हीटअप कर दिया तो क्या होगा, अगर आपने हीटअप कर दिया तो वो और ज़्यादा दूर होते जाएंगे, जितने ज़्यादा दूर होंगे उतने ज़्यादा एक्सपांड होते जाएंगे और ऊपर की तरफ उड़ने लगेंगे। So you know that in gaseous state particles of the matter are loosely packed. When you heat up a gas the particles gain more energy. अब मैंने क्या बताया कि ऑलरेडी दूर दूर हैं, जैसे ही हीट अप किया तो हीट एनर्जी की वजह से क्या हुआ, और ज्यादा खाना मिल गया तो और फूल गए, और क्या हुआ, और एनर्जी उनको मिल गई, ठीक है। एंड स्टार्ट मूविंग फास्टर, और क्योंकि हल्के हो गए तो इधर उधर मूव करना जल्दी जल्दी शुरू कर देंगे, ठीक है। So as a result the gas occupies more volume, ठीक है। तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि जो गैस है वो और वॉल्यूम को ऑक्यूपाई करेगी। वॉल्यूम को ऑक्यूपाई करने का मतलब क्या है कि जब आप गैस को गर्म करते हो या हीट को या एयर को गर्म करते हो तो उसके मॉलिक्यूल क्योंकि एक्सपांड होते हैं, एक्सपांड होंगे that means कि अगर इतनी जगह थी पहले तो एक्सपांड हो गए मतलब फैल गए, फैल गए तो और जगह अपनी, ए, क्या करेंगे वो कवर कर लेंगे, तो मतलब वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो जब as a result the gas occupies more volume, in other words gas expands on heating, या आप ये कह सकते हो कि जो गैस है वो हीटिंग होने पर एक्सपांड हो जाती है। Therefore air expands on heating. अब क्योंकि एयर किससे मिलके बनी हुई है, गैसेस से, गैसेस के कॉम्बिनेशन को ही तो हम क्या कहते हैं, एयर कहते हैं। तो इसलिए क्या बोलोगे आप कि जो एयर है वो हीटिंग के साथ एक्सपांड हो जाती है।
समझ में आया या नहीं आया? आ चुका है तो देखिए फिर से मैं आपको एक बार अच्छे से शॉर्ट में समझा देती हूँ। हर एक चीज़ जो है वो पार्टिकल से, मॉलिक्यूल से मिलकर के बनी है, चाहे वो सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो गैस हो। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं हमारी एयर की, तो एयर भी क्योंकि मॉलिक्यूल से मिलकर के बनी हुई है, या आप उसको शॉर्ट में कह सकते हो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी हुई है। सॉलिड और लिक्विड में जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े से टाइट और लिक्विड में उससे थोड़े लूज होते हैं, लेकिन गैस में बहुत ही लूज होते हैं। अब ऑलरेडी इन लूज पार्टिकल्स को जब आप हीट एनर्जी देते हो या उसको टेम्परेचर उसका बढ़ाते हो तो वो एनर्जी गेन कर लेते हैं और इस एनर्जी गेन करने की वजह से वो तेज़ी से भागने लग जाते हैं, फास्ट हो जाते हैं। That means अपनी जगह से इधर उधर फैलना शुरू हो जाते हैं। तो इनके इस एक्सपांड नेचर की वजह से वॉल्यूम ये ज़्यादा कवर कर लेते हैं और ऊपर हल्के होने की वजह से उठने लगते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि वॉल्यूम बढ़ा देते हैं। ठीक है, अब वॉल्यूम बढ़ाएंगे मतलब कि जैसे कि पहले नीचे तक थे, अब क्या हुआ, एक्सपांड हुए, तो एक्सपांड होते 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 क्या होगा, वॉल्यूम बढ़ता जाएगा। तो आपको क्या लगेगा कि ये ऊपर की तरफ उठ रहे हैं। ठीक है, तो इसी को क्या कहते हैं कि एयर जो है वो हीटअप होने पर एक्सपांड होती है, या आप ये भी कह सकते हो कि गैस एक्सपांड्स ऑन हीटिंग, क्योंकि मतलब एक ही है, एयर गैस से मिलकर बनी हुई है। ठीक है, चल तो इस चीज को समझेगा, समझ चुके हैं। अब हम अब आते हैं कि विंड करंट एक्चुअल में जनरेट कैसे होता है। अब लोग सोचेंगे विंड करंट का क्या मतलब है, करंट तो हमने इलेक्ट्रिसिटी में सुना, तो भाई करंट मतलब कोई भी मूविंग चीज है ना। तो विंड जब मूव करती है तो विंड का मूवमेंट या फिर विंड का प्रोडक्शन या जनरेशन, ये जो विंड मूवमेंट है ये एक्चुअल में प्रोड्यूस कैसे होता है, जनरेट कैसे होता है, है ना। हम ये तो समझ गए कि भाई जो हवा है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर पॉइंट की तरफ जाती है, लेकिन अब अब अपने को ये बात देखनी है कि ये एक्चुअल में लो प्रेशर और हाई प्रेशर पॉइंट जो है हमारी अर्थ में कहाँ से और कैसे डेवलप हो जाता है, है ना। क्योंकि आप पॉइंट का मतलब क्या है, हमारी अर्थ के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज, कहीं हाई प्रेशर एरिया होगा, कहीं लो प्रेशर एरिया होगा, है ना। तो इस चीज़ को ऑल्दो मैं अपने चैप्टर में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करी हुई हूँ, तो अगर आपको इसको और देखना है तो वहाँ से देख लेंगे। अभी अपन थोड़ा सा शॉर्ट करते हुए चलेंगे क्योंकि रिविजन है, है ना, बट फिर भी मैं समझा दूंगी। चलिए, तो विंड करंट जनरेशन मतलब क्या कि विंड करंट और द फ्लो ऑफ एयर, है ना, विंड करंट या फिर flow of air causes due to uneven heating on the earth. हमारी अर्थ पे क्योंकि हर जगह अनइवन हीटिंग है तो उसके कारण क्या होता है, एयर का फ्लो होता है या फिर विंड करंट का जनरेशन होता है। ठीक है, चलिए तो अब इस चीज को समझते हैं कि क्या होता है अनइवन हीटिंग का मतलब। तो पहली चीज तो अनइवन हीटिंग कैसे होगी। अब मान लीजिए कि कोई जगह पानी से भरी हुई है, कोई जगह पूरे सरफेस से भरी हुई है, कोई जगह स्नो से भरी हुई है। तो कौन सी जगह जल्दी गर्म होगी? जहाँ पर सरफेस होगी, क्योंकि पानी तो देरी देरी से गर्म होता है, तेजी से ठंडा होता है, है ना। जहाँ पर पेड़ पौधे हैं वहाँ पर भी थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन जहाँ पर बहुत ज़्यादा रेत है वहाँ जल्दी गर्म हो जाएगा। तो मतलब डिपेंड करता है कि किस तरीके की सरफेस पर आपका जो आ, सन का एनर्जी है वो आ रहा है, क्योंकि हमारे अर्थ को गर्म करने का कौन काम करेगा? हमारी अर्थ को जो एनर्जी मिलती है या जो उसको उसका टेम्परेचर है वो डिपेंड करता है सन एनर्जी पर। सन की जितनी एनर्जी हमें जहां पर भी मिलेगी उतना ज़्यादा वो हीटअप होगी, ठीक है। अब ये अनवीवन समझ गए। अब क्योंकि अब ऑब्वियस सी बात है जहाँ ज़्यादा सरफेस है वहाँ ज़्यादा गर्म हो जाएगा, जहाँ पानी है वहाँ कम, तो फिर हाई प्रेशर पॉइंट कहाँ क्रिएट होगा आपका? जहाँ पानी है। लो प्रेशर पॉइंट कहाँ क्रिएट होगा? जहाँ पर आपका सरफेस एरिया है, ठीक है। तो ये तो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हो गया। अब अपन देखते हैं कि अर्थ जो है वो सन के साथ कैसी पोजीशन पर है जिसकी वजह से अलग अलग जगह जो है वो ज़्यादा गर्म और ज़्यादा ठंडी हो जाती है। तो ये छोटी सी चीज़ समझिए कि आपका जो सन है, है ना, और आपकी अर्थ जो है वो कुछ इस तरह से है। ये रहा आपका सन, और ये मतलब आप ये समझ सकते हो कि बिल्कुल जस्ट उसके सामने सन और अर्थ की पोजीशन कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो क्या है कि अर्थ के कुछ पोर्शन पे तो डायरेक्ट सन की रेस पड़ जाती है, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे पोर्शंस हैं, है ना, जैसे कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल, जहां पे जो सन की रे है ना वो प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंच पाती, ठीक है, और डायरेक्टली कहाँ पहुंच जाती है? अपने इस इक्वेटर पर। ये जो मिडिल वाली लाइन है उसको आप इक्वेटर कहते हो, है ना, ये आप ज्योग्राफी में ऑलरेडी पढ़ चुके होंगे। तो इसके कारण क्या होता है कि जब आप सोचिए कि अगर आपको कोई डायरेक्टली आपके ऊपर बहुत तेजी से क्या करे, बहुत तेजी से अगर आपके ऊपर हीट एनर्जी आएगी तो आप आप देखोगे ऑब्जेक्ट जल्दी गर्म हो जाएगा, लेकिन कोई चीज़ दूर होगी तो वो इतनी जल्दी गर्म नहीं होगा। तो इसके कारण क्या होता है, सन की पोजीशन और अर्थ की पोजीशन की वजह से कई जगह पर हॉट, हाई प्रेशर और लो प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको तो पता है कि हमने डिफरेंट डिफरेंट अपने इस तरह से अपने अर्थ को डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे डायरेक्ट हीट आ रही है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका लो प्रेशर पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे इसके कंपैरिजन में कम हीट है तो ये हो जाएगा हाई प्रेशर पॉइंट। यहाँ पे इसके कंपैरिजन में कम हीट है तो इसके लिए ये लो प्रेशर पॉइंट हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा हाई प्रेशर पॉइंट। मतलब कि आपकी जगह जगह जो है वो एक दूसरे के लिए हाई प्रेशर और लो प्रेशर हो जाएगी। कैसे? अब मैं बिल्कुल सामने खड़ी हुई हूँ हीट सोर्स के, मतलब एक जगह जहां से हीट आ रही है, तो मैं ज्यादा गर्म हो गई, मेरे बाजू में जो इंसान खड़ा हुआ है वो मेरे से कम गर्म होगा, है ना। तो वो कैसा हो जाएगा? वो हो जाएगा हाई प्रेशर पॉइंट और मैं हो जाऊंगी लो प्रेशर पॉइंट, क्योंकि मैं ज्यादा गर्म हो रही हूँ, है ना। अब इसके बाजू में यहाँ पे जो इंसान खड़ा हुआ था उसके बाजू में एक और इंसान है, है ना। अब उसको जो हीट मिल रही है वो इस बाजू में खड़े हुए, यहाँ पे खड़े हुए व्यक्ति से कैसी लग रही है, थोड़ी ज्यादा लग रही, तो इसका मतलब अब वो लो प्रेशर है उसके लिए, और यहाँ पे खड़ा हुआ इंसान, इस इंसान के लिए हाई प्रेशर पॉइंट है। तो इस तरह से सन की अनइवन हीटिंग के कारण क्या होता है, अलग-अलग जगह हाई प्रेशर और लो प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो गए हैं हमारी अर्थ पे, होते ही है, ठीक है। सो पहली चीज जो आपको पढ़नी है कि, अ, विंड करंट कैसे होता है, तो uneven heating between equator and poles. तो आपको तो पता है कि हमारे जो पोल्स हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल, वहाँ डायरेक्ट सन की रेज नहीं जाती, ठीक है। तो जिस वजह से अनइवन हीटिंग होती है इक्वेटर पर और पोल्स पर। Regions close to the equator get maximum heat from the sun. जैसा मैंने आपको बताया कि जो भी चीज़ें, अ, जो भी रेज आपके इक्वेटर पर है, है ना, मान लीजिए इक्वेटर है, तो उनको जा-, ज़्यादा क्या मिलती है, उनको ज़्यादा सन एनर्जी मिलती है एज कंपेयर टू उनके जो कि इक्वेटर से दूर हों। तो region close to the equator get maximum heat from the sun, the air in these region get warms. और इसलिए क्या होता है कि जैसे इक्वेटर है आपका, जैसे अब इस डायग्राम पे तो नहीं, यहाँ पे हम जैसे अगर बना दें कुछ पोजीशन आपकी अर्थ की ना, ये ऐसी हो जाएगी, यहाँ ये डायग्राम कुछ ऐसा है, ठीक है। तो आप देखिए कि ये इक्वेटर है अगर, तो आपका जो सन है वो कहाँ पर ज़्यादा हीट दे रहा है, इक्वेटर पर। तो जितने भी रीजन्स आपके इक्वेटर के पास हैं वो सभी ज़्यादा गर्म हो जाएँगे, इसका मतलब वहाँ की एयर जो है वो ज़्यादा गर्म हो जाएगी। The air rises and the cooler air from the regions in zero to thirty degree latitude belt on either side of the equator moves in, ठीक है। अब हमने क्या किया हुआ है, ये जो हमारा इक्वेटर है उसको अलग-अलग उसमें एंगल्स में डिवाइड किया हुआ है, है ना। तो आप ये देखोगे कि जितना भी आपकी एयर है, वार्म एयर जो है, and the cooler air from the region in the zero to thirty degree latitude belt on either side of the equator moves in. मतलब आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जितने भी आपके लो प्रेशर पॉइंट है वहाँ से जो हवाएँ, हाई प्रेशर पॉइंट है जो कि ठंडे इलाके हैं, वहाँ से जितनी भी हवाएँ हैं वो इक्वेटर की तरफ आएगी, लो प्रेशर पॉइंट की तरफ आएगी, ठीक है। So these winds blow from the north and the south towards the equator. अब क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हमारा जो, अ, अर्थ है, ठीक है, आप इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए, ठीक है। तो अगर अपन, अ, नॉर्थ और साउथ पोल की बात करें तो जो नॉर्थ और साउथ पोल है वह वो सबसे ठंडे एरियाज हैं। इसका मतलब नॉर्थ और साउथ से जो ठंडी हवाएँ हैं वो इक्वेटर की तरफ आने की कोशिश करती हैं, ठीक है। अब कहीं डायग्राम आपको ये ऐसा दिख रहा है, फिर ऐसा दिख रहा है, ऐसा क्यों दिख रहा है, क्योंकि जगह जगह लो प्रेशर और हाई प्रेशर पॉइंट्स हैं, ठीक है, इस कारण से। तो the these winds blow from the north and south towards the equator. At the poles the air is colder than at latitude about 60 degree. तो पोल्स पर एयर ज़्यादा ठंडी रहती है और लैटिट्यूड अबाउट 60 डिग्री पर थोड़ी कम। The warm air at these latitudes rises up and the cold wind from the polar region rushes in to take it place. अब भाई अगर मान लीजिए 60 डिग्री लैटिट्यूड पर गर्म हवाएँ हैं तो वो ऊपर की तरफ उठेंगी, तो उस जगह पर कौन सी हवाएँ आएंगी, यहाँ से आने वाली हवाएं इस प्लेस को कवर करने के लिए आएंगी। Okay, so in this way wind circulation is set up from the poles to the warmer latitudes, है ना। अब ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ पोल से सीधे इक्वेटर के पास आ जाए, ये जो अलग-अलग लैटिट्यूड्स हैं, है ना, वो सभी पोल्स के कंपैरिजन में, जैसे इसके कंपैरिजन में ये चीज़ ज़्यादा गर्म है तो यहाँ की हवाएं जब ऊपर उठेंगी तो पोल से आने वाली हवाएं इस इक्वेटर पे जाने की कोशिश करेंगी। उसी तरीके से ये ज़्यादा ठंडा है, ये थोड़ा कम गर, आ, ये थोड़ा गर्म है इसके कंपैरिजन में, तो यहाँ से आने वाली हवाएं जो है ये ऊपर उठेंगी और ये हवाएं यहाँ पर आने की कोशिश करेगी। तो इस तरह से जगह जगह पर हाई प्रेशर और लो प्रेशर पॉइंट से अलग अलग लैटिट्यूड्स पर, जिसकी वजह से हमारी पूरी अर्थ पर विंड का प्रॉपर सर्कुलेशन बना हुआ रहता है। क्लियर? सो इसी कारण से विंड करंट जनरेट होते हैं। पहली चीज तो uneven heating between equator and poles, uneven heating of, heating of land and water. अब आ जाते हैं अपन अर्थ के अंदर वाले पार्ट्स पे। ये तो अपन ने देख लिया भाई कि हाँ भाई यहाँ पर ठंडा एरिया था, यहाँ गर्म एरिया है, तो वहाँ गर्म से ठंडे की तरफ या आपके हाई प्रेशर पॉइंट से लो प्रेशर पॉइंट की तरफ जो हवाएं हैं आपके ठंडे से गर्म की तरफ बहती हैं। ठीक है, अब जैसा मैंने आपसे कहा था कि आपके अर्थ पे बहुत सारी चीज़ें और भी है, जैसे पानी है, सरफेस है। ठीक है, तो आपको पता है कि हमारे अर्थ का मैक्सिमम एरिया तो वाटर है, है ना। तो क्या होता है कि जहाँ पर पानी है तो दिन के टाइम पर क्या होता है, पानी ठंडा रहेगा और अर्थ गर्म हो जाएगी। तो हवाओं का सर्कुलेशन कैसा कैसा होना चाहिए उस केस में, आपके दिन में आ, पानी से सरफेस की तरफ। ठीक है, तो ये अनइवन हीटिंग ऑफ वाटर और अर्थ सरफेस के कारण भी जो विंड करंट है वो जनरेट होते हैं। सो अब देखिए इस चीज को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं अपन। In summer near the equator the land warms up faster and most of the time the temperature of the land is higher than that of the water in ocean. ठीक है, अब देखिए दिन के टाइम पर क्या होता है या समर्स के टाइम पर क्या होता है कि आपका जो सरफेस एरिया है, जैसे अपन इंडिया की बात करें, यहाँ पर आपका ओशियन है, यहाँ ओशियन है, तो दिन के टाइम पर सरफेस एरिया क्या हो गया, ज़्यादा गर्म हो गया। ज़्यादा गर्म हो गया तो क्या होगा, यहाँ की जो एयर है वो एक्सपांड हो जाएगी, मतलब ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाएगी। ठीक है, ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ऊपर की तरफ उठ गई, इसका मतलब वैक्यूम क्रिएट हो गया। तो अब जो ओशियन है वहाँ की जो हाई प्रेशर पॉइंट रहेगा, क्योंकि वहाँ पे ठंडा आपका टेम्परेचर ज़्यादा नहीं था तो वहाँ की एयर्स ठंडी थी, नीचे की तरफ थी, और उस वही नीचे की तरफ वाली जो एयर्स हैं वो क्या करेंगी, फिर ओशियन से सरफेस की तरफ आना शुरू हो जाती है। ठीक है, the air over the land gets heated and rises, this causes the winds to flow from the ocean towards the land. तो कहाँ से कहाँ हवाएं आएंगी, ओशियन से लैंड की तरफ। Okay, so these are the monsoon winds, और इसी को अपन क्या कहते हैं, मॉनसून Winds कहते हैं, जिसकी वजह से फिर हमारी जो बारिश है वो होती है। अब मानसून वर्ड कहाँ से आया है? तो ये अरेबिक वर्ड है मौसम, है ना, which means the season, जिसका मतलब होता है सीजन। जैसे मौसम का वर्ड तो अपन यूज करते ही हैं, तो मानसून जो है वो इसी मौसम वर्ड से निकला है, जो कि होता है सीजन। अब विंटर के टाइम पे क्या होता है कि in winter the direction of wind flow gets reverse. अब विंटर के टाइम पे दूसरी चीज हो जाती है, it flows from land to the ocean. अब लैंड से ओशियन की तरफ क्यों होगा? क्योंकि विंटर के टाइम पे सरफेस का टेम्परेचर इतना ज़्यादा नहीं हो पाता, कम हीट आती है, तो जो हवाएं हैं वो क्या हो रही है, ठंडी होती हैं। अब जो आपका सी वाटर है वो एज कंपेयर टू लैंड थोड़ा ज़्यादा गर्म रहता है, तो इसलिए अब क्या होता है कि वहाँ की एयर, ओशियन की एयर ऊपर चली गई और विंड की आपकी जो सरफेस की एयर है वो नीचे की तरफ रहती है। तो अब यहाँ लैंड पर हाई प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो जाता है ठंड में और ओशियन पे लो प्रेशर पॉइंट। तो इसीलिए ठंड के टाइम पर आ, क्या होता है, हवाएं कहाँ से कहाँ चलती है, सरफेस से ओशियन की तरफ। The winds from ocean carry water and bring rain. और जो winds आपकी गर्मियों में ओशियन से आती है वो क्या करती है, वो आप अपने अंदर पानी को कैरी करती है और इसी की वजह से रेन होती है। It is the part of water cycle, और ये पूरा वाटर साइकिल का ही पार्ट है। The monsoon winds carry water and it rains. Clouds bring rain and give us happiness. ठीक है, तो ये तो सिंपल सी पॉइंट है कि भाई ऑब्वियस सी बात है जो मानसून Winds होती हैं, मानसून का मतलब ही ये होता है कि जिससे बारिश आने वाली हो, ऐसा बारिश का सीजन या आपका रेनी सीजन आने वाला हो। ठीक है, तो भाई आपको समझ में आ चुका होगा कि अब कैसे विंड जो है वो फ्लो करती है हमारी पूरी अर्थ पर। तो पहली चीज क्या सीखे, uneven heating between equator and poles, क्योंकि इक्वेटर पर ज़्यादा हीट होती है, पोल्स पर कम होती है, तो इस डिफरेंस की वजह से high pressure area, low pressure area create होगा और जगह जगह पर ये प्रेशर पॉइंट क्रिएट होते हैं, जिसकी वजह से हवाएं जो है वो ठंडी जगह से गर्म जगह की तरफ क्या होने लगती हैं, फ्लो होना शुरू हो जाती हैं। अब आ, हमने देखा कि हमारी सरफेस और पानी में अनइवन हीटिंग होने के कारण कैसे बहती है। तो इंडिया की बात करें तो इंडिया में आ, सारे मौसम होते हैं। तो अगर समर की बात करें तो समर के केस में हमारी सरफेस ज़्यादा गर्म हो जाएगी, that means कि यहाँ पर क्या क्रिएट होगा, सरफेस पे लो प्रेशर पॉइंट, ओशियन पर हाई प्रेशर पॉइंट। अब हवाएं कहाँ से कहाँ जाती हैं, हाई से लो, that means कि ओशियन से सारी हवाएं किस साइड आएंगी, सरफेस की तरफ। तो इसका मतलब कि अब ओशियन से आ रही है तो इसका मतलब कि उसके अंदर पानी का क्वांटिटी ज़्यादा होगी, पानी ज़्यादा एवापोरेट होकर के आया होगा, तो ये जो पानी है फिर वो इन अ फॉर्म वहाँ पर आता है सरफेस पर, गर्म होता है और ऊपर की तरफ उठ के क्लाउड फॉर्मेशन करता है और रेन होना शुरू हो जाती है। ठीक है, तो ये आपने देखा कि किस तरह से अनइवन हीटिंग के कारण विंड करंट फ्लो होते हैं और जिसकी वजह से आपका वाटर साइकिल भी चलता है।
अब ये तो हो गई हमारे नॉर्मल करंट, विंड करंट के बारे में बात। अब कब ये जो विंड करंट है वो थंडर स्टॉर्म या फिर साइक्लोन का रूप ले लेता है। थंडर स्टॉर्म का मतलब जब बहुत तेजी से हवा चल रही हो, बिजली चमक रही हो, बारिश हो रही हो, तो ये सभी थंडर Storms होते हैं। और थंडर Storms के कारण ही जो साइक्लोन है, ठीक है, वो आना शुरू हो जाता है। साइक्लोन वर्ड को कहाँ सुना होगा, तो आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा उड़ीसा में आपने देखा होगा कि Cyclones आते हैं, जिसकी वजह से कई सारे शहर तबाह हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ों को नुकसान होता है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ख़राब हो जाता है। तो ये साइक्लोन होता क्या है, ये बनता कैसे है, इस बारे में चलिए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं थंडर Storms के बारे में। तो thunderstorm develop in hot humid tropical areas like India very frequently. Thunderstorms जो है वो जनरली कहाँ पर ऑकर होते हैं, तो याद रखिएगा hot and humid tropical areas पे, जैसे कि हमारे इंडिया। तो इंडिया में भी जो अपने ऐसे एरियाज हैं जो बहुत ज़्यादा हॉट ह्यूमिड होते हैं, वहाँ पर थंडर Storms आने की कंडीशन ज़्यादा होती है, जैसे उड़ीसा, ठीक है। The rising temperature produces strong upward rising winds. अब हॉट कोई जगह है मतलब कि वहाँ पर सन की एनर्जी ज़्यादा है, और ह्यूमिड है मतलब कि वाटर कंटेंट भी है। तो जो भी इतनी गर्म जगहें जगह होती हैं वहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग अमाउंट में बहुत तेज़ी से जो winds हैं वो ऊपर की तरफ उठती हैं, क्योंकि गर्म होती हैं और ऊपर उठ जाती हैं। These winds carry water droplets upward. अब क्योंकि वो ह्यूमिड प्लेस भी है, पानी भी है वहां पर, तो वो क्या करती है अपने साथ में पानी को भी ऊपर की तरफ लेकर के जाती हैं। These winds carry water droplets with them, है ना, where they freeze and fall down again. अब ऊपर जाएगी, अब नीचे तो गर्म हो गई, तो गर्म होकर के ऊपर उठी, ऊपर जाते जाते ठंडी हो गई, ठंडी हुई तो वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में मतलब जम गया वो वेपर, और वो वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में नीचे आकर के गिरने लगा, ठीक है। The swift movement of falling water and droplets along with the rising air create the lightning and sound. अब ये जो चीज़ होती है ना कि ऊपर से एक किसी ठंडी चीज़ का आना, नीचे से गर्म हवा का जाना, तो ये स्विफ्ट मूवमेंट हुआ, ऊपर गर्म जा रहा है, नीचे ठंडा जा रहा है, तो इस इफेक्ट के कारण लाइटनिंग इफेक्ट होता है, क्योंकि दो तरीके के चार्ज क्रिएट हो जाते हैं, अपोजिट चार्ज, एक पॉजिटिव और नेगेटिव, और इनकी मूवमेंट की वजह से लाइटनिंग प्रोड्यूस हो जाती है, बिजली जिसको हम हिंदी में कहते हैं, ठीक है। वेल, ये जो लाइटनिंग इफेक्ट है ये आप नाइन्थ क्लास में बहुत डिटेल में पढ़ोगे। अभी आप बस इतना समझिए कि स्विफ्ट मूवमेंट जो होता है, ऊपर जाना गर्म हवा का, ऊपर से ठंडी चीज़ों का नीचे आना, तो इनके स्विफ्ट मूवमेंट की वजह से आपस में टकराव की वजह, वजह से बिजली या फिर थंडर प्रोड्यूस होने लग जाता है, ठीक है, या लाइटनिंग प्रोड्यूस होती है।
बहुत तेजी से आवाज होती है, ठीक है। So the swift movement of falling water droplets along with the rising air create the lightning and sound. Okay, so it is this event that we call a thunderstorm. इसी मूवमेंट को हम क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है थंडरस्टॉर्म। तो समझ में आया थंडरस्टॉर्म कैसे बन जाता है? तो वह ऐसी जगह जहां बहुत ही गर्म होता है, बहुत ही ह्यूमिड होता है, तो उस जगह पर क्या होती है, हवाएं बहुत तेजी से ज़्यादा, बहुत जल्दी जल्दी रैपिडली क्या होती है, गर्म होती हैं। जल्दी गर्म होंगी तो बहुत तेज़ी से ऊपर उठेंगी, जितनी तेज़ी से ऊपर उठती हैं उतनी तेज़ी से ऊपर जाके ठंडी होकर के नीचे पानी गिराती हैं। तो जो हवाएं ऊपर जाके ठंडी हो रही हो, यहाँ से कुछ हवाएं ऊपर गर्म होती जा रही है, तो इनके स्विफ्ट मूवमेंट की वजह से पार्टिकल्स में आपस में टकराव होता है, आपस में ये दोनों कोलाइड होते हैं और इनकी वजह से क्या होता है, एक टर्म जिसको हम कहते हैं थंडर या फिर लाइटनिंग प्रोड्यूस हो जाता है। और इनके मूवमेंट की वजह से इनमें आपस में जो कोलिजन होता है उसकी वजह से एक साउंड क्रिएट होता है जो कि आपको सुनाई देता होगा, ठीक है, जिसको आप थंडर स्टॉर्म कहते हैं। और यही पूरा फिनोमिना थंडर स्टॉर्म है। तो वेल, आपसे कभी पूछा जा सकता है एग्जाम में, या आपने देखा होगा कि जब आप सॉल्यूशन कर रहे होंगे तो आपसे पूछा गया होगा कि what precaution should be take during the thunderstorm, ये लाइटनिंग होती है तो आपको क्या क्या करना चाहिए। तो जरा देख लेते हैं। तो आपको लाइटनिंग जब है या आप देख रहे हो कि जोर जोर से थंडर बिजलियां चमक रही हैं, लाइटनिंग हो रही है, तो आपको क्या नहीं करना है इस बात को देखिए। Do not take shelter under an isolated tree, if you are in forest take shelter under a small tree, do not lie on the ground. ठीक है, ये डिस्कस करना इसलिए जरूरी है क्योंकि पूछा जा सकता है कि what safety measure should be take during the thunderstorm और लाइटनिंग। तो सबसे पहली चीज तो आपको क्या याद रखना है कि कभी भी ट्री के नीचे शेल्टर नहीं लेना है, ग्राउंड में शेल्टर नहीं लेना है। और अगर आपको जंगल के अंदर फंस चुके हो तो स्मॉल ट्रीज जो है, जो किसी और ट्री के नीचे हो उसके नीचे आप शेल्टर ले सकते हो, लेकिन जो सीधा सीधा पेड़ है जो कि डायरेक्ट लाइटनिंग से कनेक्ट हो सकता है उससे आप पर बिल्कुल भी आपको शेल्टर नहीं लेना है। Do not take shelter under an umbrella with a metallic end. भाई अपन जनरली बारिश का टाइम है तो अम्ब्रेला लेके निकल जाते हैं, तो भाई थंडर स्टॉर्म जब हो या लाइटनिंग हो उस केस में आप इस चीज़ को अवॉइड करें, क्योंकि जो छाता होता है, जो अम्ब्रेला होता है, उसमें जनरली ऊपर का जो हिस्सा है वो मेटालिक होता है। मेटालिक एंड होगा तो बहुत जल्दी जो लाइटनिंग है ना, करंट जो है वो उस मेटल एंड से होते हुए आपकी बॉडी पर चली जाएगी। तो इसलिए आपको कोई भी ऐसा अम्ब्रेला लेके नहीं जाना है जिसका मेटालिक एंड हो। Do not sit near a window, open garage, storage sheds, metal sheds are not safe place to take shelter. आपको कभी भी विंडो के पास नहीं बैठना चाहिए क्योंकि विंडो में डायरेक्टली आपको वो आपको कैच कर सकती है लाइट, ठीक है। किसी भी ओपन गैरेज में ना बैठें या फिर ऐसी जगह पर ना बैठें जहां पर शेड्स हो, मेटल शेड्स तो बिल्कुल भी अवॉइड करना है क्योंकि वो डायरेक्टली क्या करते हैं, बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, आपको पता है मेटल्स किसके, करंट के, तो वो क्या करेंगे उस करंट से, उस मेटल से होते हुए आपकी बॉडी पर चले जा सकते हैं और अब ह्यूमन बॉडी जो है वो खत्म हो जाती है।
Car and bus is a safe place to take shelter. अब कार और बस जो है वो सबसे सेफ प्लेसेस होते हैं क्योंकि उनकी बॉडी ऊपर की ऐसे नहीं बनी होती कि वो लाइटनिंग को ले पाएँ। और आजकल तो कार्स में और आपकी जो बसेस है उसमें लाइटनिंग अरेस्टर्स लगे होते हैं, मतलब जो कि आपके बिजली को बचने, आपके ऊपर गिरने से बचाएं, ठीक है। So if you are in water get out and get out and go inside a building. अगर आप पानी के अंदर हैं, स्विमिंग पूल में मस्ती कर रहे हैं या किसी पानी वाली जगह पर है, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, तो जब लाइटनिंग हो तो ऐसी जगह पर ना जाएं क्योंकि पानी के कांटेक्ट में और जल्दी क्या मिल जाएगा, उसको रास्ता मिल जाएगा। क्योंकि करंट क्या है, लाइटनिंग क्या है, इलेक्ट्रिक करंट। तो करंट को आ, रास्ता मिलना चाहिए बस, वो तो बस रास्ते को फॉलो करते करते फ्लो करेगा, वो ये नहीं देखेगा कि आप उस पानी के अंदर हैं। तो अगर आप पानी के अंदर हैं तो आपको भी वो अपना रास्ता बना लेगा और आपके अंदर से भी चला जाएगा, और आपके अंदर से अगर करंट फ्लो हो गया तो हम बर्न आउट हो जाएंगे। क्लियर? सो ये तो हो गए कुछ सेफ्टी प्रिकॉशंस। अब अपन देखते हैं कि साइक्लोन क्या होता है। थंडरस्टॉर्म तो हम समझ गए, ठीक है। अब बारी आती है कि साइक्लोन क्या है और इसको कैसे थंडरस्टॉर्म से डिफरेंट तरीके से हम समझ सकते हैं। तो डिफरेंट कहने का मतलब क्या है कि कारण तो साइक्लोन थंडरस्टॉर्म ही है, मतलब साइक्लोन के आने का कारण थंडरस्टॉर्म है। और साइक्लोन भी ऐसी जगह पर होगा, ऐसे जनरली जहाँ पर हॉट ह्यूमिड एरियाज हो, बेसिकली जो आपके इक्वेटर के पास का एरिया होता है वहां पर ठंड आपके साइक्लोन ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, है ना। तो a cyclone is formed when warm moist air near the ocean surface rises upward. अब साइक्लोन की बात ऐसी हो जाती है कि थंडरस्टॉर्म्स जो है वो आपके सरफेस पर क्रिएट हो सकते हैं, लेकिन जो साइक्लोन है वो इस तरह से ओशियन में क्रिएट होते हैं, ठीक है। कैसे? जैसे कि आप यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जब वार्म और मॉइस्ट एयर है ना, ओशियन के सरफेस के पास जो वार्म और मॉइस्ट एयर है वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाए, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये ओशियन है, है ना, और यहाँ की जो हवाएं हैं वो गर्म हो गई, गर्म हो गई मतलब क्या, ऊपर की तरफ उठने लगी। ऊपर जैसे जैसे उठती जाएंगी तो नीचे क्या पॉइंट क्रिएट हो जाएगा, लो प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो जाएगा। अब ये जो सरफेस की एयर होती है और ये जो ओशन की एयर होती है, ये इतन जब बहुत तेज़ी से ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाए, बहुत तेज़ी से गर्म होकर के ऊपर उठना शुरू हो जाती है, तो ये जो लो प्रेशर पॉइंट है, ठीक है, वो क्या करता है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्रिएट हो जाएगा। और ऐसे क्रिएट होगा कि आसपास के जो हाई प्रेशर पॉइंट है वहाँ की हवाएं जो है फिर उस लो प्रेशर पॉइंट में बहुत तेज़ी से आना शुरू कर देती हैं। अब सारी तरफ से आती है, इस डायरेक्शन में आई, इस डायरेक्शन में आई, ठीक है। तो ऐसे करते करते ये जो हवाएं हैं ना, एक तरीके से एक पूरा घेरा बना लेती है हाई प्रेशर हवाएं जो कि high pressure air low pressure point के चारों तरफ, ठीक है, जिसकी वजह से बहुत तेजी से सर्कुलेशन होता है पानी के अंदर इन हवाओं के प्रेशर की वजह से। और इतना तेजी से पानी ऊपर की तरफ उठता है कि जो आपके कोस्टल लाइंस हैं वहां अंदर की तरफ पानी भरना शुरू हो जाता है और इतना तेजी से होता है कि बहुत सारी चीजें डिस्ट्रॉय हो जाती हैं, ठीक है। So a cyclone is formed when warm moist air near the ocean surface rises upwards. When air rises away from the ocean surface, ठीक है, it generate a low pressure zone beneath it. तो उसके नीचे ऑब्वियस सी बात है कि जब एयर ऊपर की तरफ उठेगी तो नीचे क्या क्रिएट हो जाएगा, ये लो प्रेशर पॉइंट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। It causes the air from high pressure places to travel towards the low pressure area. अब इसकी वजह से क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है कहीं लो प्रेशर एरिया क्रिएट हुआ तो हाई प्रेशर एरिया की जो हवाएं हैं उस लो प्रेशर पॉइंट की तरफ आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। Warming the air and causing it to climb above. और इस और फिर क्या होगा कि और एयर जब वहां पर आएंगी तो वो भी वार्म अप होंगी और ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाएंगी। तो ये जो कंटिन्यूस प्रोसेस चलती रहेगी, वहां की ऊपर उठी, दूसरी तरफ से आई वो ऊपर उठी, तीसरी तरफ से आई वो ऊपर उठी, तो ऐसा ये जो स्विफ्ट मूवमेंट होता है, बहुत तेजी से ये जो मूवमेंट होता है, उसकी वजह से एक एक तरीके का घेरा बन जाता है, एक सर्किल क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो एस उसमें एक इस तरीके का स्ट्रक्चर क्रिएट होगा जिसे अपन कहते हैं स्ट्रक्चर ऑफ साइक्लोन, ठीक है, जिसमें ये जो सेंटर एरिया है जो कि आपका लो प्रेशर एरिया होता है, जहां पर ये पूरा एरिया क्रिएट हुआ है, उसको हम कहते हैं आई ऑफ साइक्लोन, है ना। क्या कहते हैं, आई ऑफ साइक्लोन। और ये थोड़ा काम एरिया होता है। इसके ऊपर आप देखोगे कि आपको कोई भी क्लाउड फॉर्मेशन नहीं दिख रहा, पूरा आसमान साफ दिखेगा, क्योंकि ये कैसा एरिया है, लो प्रेशर एरिया है। इसके आसपास हाई प्रेशर के एरिया हो, एरिया होता है। The centre of cyclone is the calm area, it is called the eye of storm. जैसे आप ये देख रहे हो ना, एक सेंटर तरीके का दिख रहा है आपको, तो ये क्या होता है, आपका काम एरिया, थोड़ा सा शांत एरिया होता है। उसके आसपास बहुत तेज हवाएं चलती है, क्योंकि वो तो लो प्रेशर है, वहां पे क्या होगी, हवाएं ऊपर रहती है तो वहां शांत माहौल है, लेकिन उसके आसपास क्या हो गई है, तेजी से हवाएं चलने लगी हाई प्रेशर पॉइंट की, जो कि गर्म होकर के ऊपर की तरफ उठती जा रही है, ठीक है। So the center of cyclone is the calm area, it is called the eye of storm. ये आई स्टॉर्म की आई कहलाती है। A large cyclone is violently rotating mass of air in the atmosphere 10 to 15 kilometer high. तो एक साइक्लोन का मतलब क्या होता है कि बहुत तेजी से बहुत बड़े मास में एयर का एटमॉस्फेयर में एटमॉस्फेरिक एयर का रोटेशन, ठीक है, जो कि 10 टू 15 किलोमीटर तक की ऊंची होती है, 10 to kilometre 10 to kilometre 10 to 15 kilometre height होती है। The diameter of eye varies from 10 to 30 kilometre. और ये जो डायमीटर है, ये जो आई का एरिया है, ठीक है, ये कितना हो सकता है, ये हो सकता है आपका 10 से 30 किलोमीटर। आप सोचिए किलोमीटर में बात करें, मीटर में नहीं, तो कितना बड़ा एरिया जो है यहाँ पे ये बीच का होता होगा, मतलब ये जो काम एरिया है वो 10 टू 30 किलोमीटर का है।
इतना ज़्यादा लो प्रेशर एरिया है जो कि हाई प्रेशर एरिया से आने वाली एयर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है और जिसकी वजह से आसपास जो है उसके हाई प्रेशर एरिया से आने वाली हवाएं बहुत तेज़ी से सर्कुलेट हो रही हैं, ठीक है। So the diameter of eye, जो आई का डायमीटर है वो 10 से 30 किलोमीटर होता है, मतलब बीच का जो काम एरिया है वो 10 से 30 किलोमीटर का है, ठीक है। और उसके आसपास फिर पूरी गर्म हवाएं ऐसी बहती रहती हैं। It is a region free of cloud and has light winds. अब ये जो अगर आपसे पूछा जाए, अब आप देखिए, आप इसको ऐसा समझिए कि स्ट्रक्चर ऑफ साइक्लोन क्या आपको बताना है, तो आप कैसे बताओगे कि सबसे पहले तो जो साइक्लोन है उसके बीच वाला हिस्सा जो होता है, जो सेंटर का जो पॉइंट होता है वो काम एरिया होता है। सेंटर पॉइंट मतलब ये वाला, ठीक है, मतलब वहां पे लो प्रेशर एरिया होगा, उसके ऊपर कोई भी क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होता। और ये जो लो प्रेशर एरिया है वो 10 से 30 किलोमीटर तक का होता है। अगर अपन उसको देखें कि वो आई है तो उसका डायमीटर जो है वो 10 से 30 किलोमीटर है, ठीक है। Then उसके बाद ये जो रीजन है उसके ऊपर कोई भी क्लाउड नहीं रहता, ना फिर आप, ना ही आपको कोई लाइट फॉर्मेशन दिखेगा। Around this calm and clear eye there is a cloud region of about 150 kilometre in size. इसके अराउंड, ठीक है, यहाँ पर तो आपके बीच में तो कुछ नहीं, लेकिन इसके आसपास क्या होता है, there is a cloud region of about 150 kilometre, लेकिन उसके आसपास 150 किलोमीटर तक क्या रहता है, क्लाउड्स रहते हैं। In this region there are high speed winds, ठीक है, बहुत ही तेज हवाएं चलती है, मतलब काम एरिया के आसपास की बात करी जा रही है, तो वहां पे क्या होता है, बहुत तेजी से हवाएं चलती है जिनकी स्पीड 150 से 250 किलोमीटर पर आवर होती है। And thick clouds with heavy rain, और वहां पे क्या होता है, बहुत ही ज्यादा क्लाउड होते हैं जो कि बहुत ही थिक होते हैं और बहुत ज्यादा हैवी रेन उससे होती है। Away from this region the wind speed gradually decreases, और इस रीजन से अगर दूर की तरफ जाएं, इस रीजन से थोड़ा दूर जाएं तो क्या होगा कि विंड स्पीड जो है वो धीरे धीरे डिक्रीज होती जाती है और formation of cyclone is very complex process. देखिए बेसिकली क्या होता है, ये जो रीजन है, बीच का रीजन है, इसके आसपास का रीजन कैसा है आपका, बहुत ज़्यादा हाई स्पीड की हवाएं चल रही हैं, क्लाउड फॉर्मेशन है, और इससे जैसे जैसे दूर जाओगे तो स्पीड ऑफ जो एयर है वो डिक्रीज होती जाती है। The formation of cyclone is very complex process और मॉडल is shown in figure. अभी जो इसका फॉर्मेशन है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। अभी हम थोड़े छोटी क्लास में तो अभी हम इतना समझ सकते हैं कि भाई लो प्रेशर एरिया अगर सी में क्रिएट होता है, ओशन में क्रिएट होता है, तो उसकी वजह से जो हाई प्रेशर एरिया की हवाएं हैं वो तेज़ी से सर्कुलेशन करने लगती है उस लो प्रेशर एरिया के पास। इसलिए करती है क्योंकि लो प्रेशर एरिया से वो जल्दी से गर्म होके ऊपर उठती हैं और इस ये चीज़ें चलती रहती है। जैसे लो प्रेशर पे आई गर्म हुई ऊपर उठ गई, जैसे आई ऊपर उठ गई, ठीक है। तो इसकी वजह से वहाँ पे low pressure area already created रहता है और और ज़्यादा हवाएं आती जाती हैं, आती जाती हैं, वो हर दिशा से आती है, जिसकी वजह से एक सर्कुलेशन टाइप उसके चारों तरफ हमें दिखता है।
अब ऐसा सर्कुलेशन अगर पानी के अंदर होगा, कोई पानी भरा हुआ है और आप देखो कि अगर आप बहुत तेज़ी से उस पानी को ऐसे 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 गोल घुमाओगे तो क्या होगा, आसपास का जो वाटर है वो ऊपर की तरफ उठेगा और इधर उधर बहने लग जाएगा। जैसे अगर बाल्टी में पानी भरा हुआ है और आप ऐसे ऐसे घुमाते जा रहे हैं पानी को, बहुत तेज़ घुमाते जा रहे हैं, तो आप क्या देखोगे, वेव टाइप की आपके बाल्टी में बनने लग जाएगी, टब में बनने लग जाएगी और जो कि ऊपर उठेगा और इधर उधर गिरने लग जाएगा। तो यही चीज़ ओशियन में होती है, ठीक है, जिसकी वजह से पानी जो है वो एंटर कर जाता है हमारे शहरों के अंदर। तो before cloud formation water takes up heat from the atmosphere to change into vapour. The water vapour changes back to liquid from the rain drops. This heat is release to the atmosphere. ठीक है, अब क्या होता है कि क्लाउड फॉर्मेशन जहाँ पर हाई प्रेशर एरिया है वहाँ पर जैसे हवाएं ऊपर उठेगी तो क्लाउड फॉर्मेशन होगा, ठीक है। लेकिन क्लाउड फॉर्मेशन से पहले क्या होता है, वाटर जो है वो पहले हीटअप होता है एटमो और वेपर में चेंज होगा और ऊपर की तरफ जाएगा। The when water vapour changes wake to back to liquid form form as rain drop, this heat is release to the atmosphere. अब क्या होगा कि जो गर्म हवाएं ऊपर की तरफ उठ रही हैं, अब वो क्योंकि ओशन में है तो अपने साथ पानी को भी वेपर के फॉर्म में ऊपर के ले ऊपर लेकर के जाएंगी। जैसे ऊपर के ले ऊपर लेकर के जाती है, पानी ठंडा होता है और नीचे की तरफ आ जाता है। तो जब पानी ठंडा होता है और नीचे आता है तो उसकी जो हीट है वो कहाँ जाएगी, तो वो एटमॉस्फेयर में ही रिलीज हो जाती है। The heat release to the atmosphere warms the air around. और इससे क्या होता है, ये तो पानी तो नीचे आ रहा है लेकिन उससे हीट भी रिलीज हो रही है, तो ये हीट क्या करेगी, आसपास के एरिया की जो एयर है उसको भी और गर्म करती जाती है। The air tends to rise and causes a drop in drop in pressure. अब इस तरह से हीट बार बार निकलती जा रही है, निकलती जा रही है, तो इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा प्रेशर में हीट अप होने लग जाती है air and more air rushes to the centre of the storm, है ना। तो और क्या होगा कि और ज़्यादा हवाएं गर्म होकर ऊपर उठेगी और और ज़्यादा जो दूसरी हवाएं वो वहाँ आकर के उस Storms के आसपास आना शुरू हो जाती है। कॉन्सेप्ट समझ में आया? सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हुआ है, धीरे धीरे वो मान लीजिए एक पॉइंट है, है ना, वहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हुआ, मतलब हवाएं ऊपर की तरफ उठी, धीरे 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 वो लो प्रेशर एरिया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया दस से तीस किलोमीटर तक, ठीक है। तो वहाँ की हवाएं ऊपर गई, है ना। अब जैसे जैसे ये हवाएं ऊपर जाती है और वहाँ की हीट बढ़ती जाती है, तो जो ठंडी हवाएं आएंगी तो किसी जगह पर अगर हीट है तो वहाँ से वो गर्म होके फिर ऊपर जाएंगी, फिर और हवाएं आ रही हैं और ऊपर होती जा रही हैं, ठीक है। अब ये जो हवाएं ऊपर जा रही है ये अपने साथ पानी को भी ऊपर लेकर के जाएंगी वेपर के फॉर्म में। ये पानी जब ऊपर जाता है, ठंडा होता है, तो वापस पानी के ड्रॉप्स के फॉर्म में नीचे आता है, जिससे क्या होता है कि जो हीट थी वो वहीं रिलीज हो जाती है, जिससे और एयर जो है ऊपर के ऊपर ही वार्म अप हो जाती है, ऊपर और उठने लग जाती है, जिससे क्या होगा, और ये वॉल्यूम के साथ ऊपर उठेगी तो नीचे और एरिया क्रिएट हो गया और जगह मिल गई तेज़ी से आने वाली winds को कि वो वहाँ आकर के आए, तो ये आएँगी ऊपर उठेंगी आएँगी, तो इस तरह से जो सर्कुलेशन होता है उससे एक नीचे साइक्लोन क्रिएट हो जाता है। ठीक है, आई बात समझ? So this cycle is repeated. The chain of events ends with the formation of a very low pressure system with very high speed wind revolving around. और जैसा मैंने आपको बताया कि ये चेन कब तक चलती जाएगी, जब तक कि ऐसी चीज़ क्रिएट नहीं हो जाए कि बीच में एक लो प्रेशर एरिया है और उसके चारों तरफ बहुत हाई प्रेशर में हाँ winds जो है वो घूम रही हैं। It is this weather condition that we call a cyclone, और इसी वेदर कंडीशन को हम साइक्लोन कहते हैं। ठीक है, इस तरीके की जो Cyclones हैं वो इसी तरीके की वेदर कंडीशंस की वजह से आती हैं। Factors like wind speed, wind direction, temperature and humidity contribute to the development of cyclone. और साइक्लोन के डेवलपमेंट में या फिर जब साइक्लोन आता है तो आपको कौन कौन सी चीज़ देखने को मिलेगी? बहुत तेज़ी से चलने वाली हवाएं, विंड के डायरेक्शन किसी एक चीज़ में, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है, ये सारी की सारी चीज़ें आपके साइक्लोन को बनाने में मदद करती हैं। ठीक है, कौन कौन सी? विंड की speed, humidity, temperature and wind direction, है ना, इस सारी चीज़ों से मिलकर के आपके साइक्लोन डेवलप होते हैं। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट याद रखना है। अब ये तो अपन समझ गए कि साइक्लोन क्या है, ये किस तरह से प्रोड्यूस हो रहा है, है ना। अब देखते हैं कि साइक्लोन के कारण कौन-कौन से डिस्ट्रक्शंस हो सकते हैं। सो, आगे पॉइंट जो है जो कि इंपॉर्टेंट है डिस्कस करने के लिए, एग्जाम्स में पूछा जा सकता है कि what are the destructions caused by the cyclones. ठीक है, तो cyclones can be very destructive. अब ऑब्वियस सी बात है, साइक्लोन बहुत डिस्ट्रक्टिव हो सकता है। Strong wind push water towards the shore even if the storm is hundred of kilometers away. देखिए, ये जो स्टॉर्म है, ये जो wind Storms होते हैं या फिर ये जो साइक्लोन प्रोड्यूस होता है, ये कई हंड्रेड किलोमीटर्स दूर होता है, लेकिन जब ये इतनी दूर भी होता है तो भी जो आपके किनारे पर जितने भी सिटी, शहर होते हैं उनमें वो पानी धीरे-धीरे आना शुरू हो जाता है और इससे हम समझ जाते हैं कि कोई बड़ी चीज़ होने वाली है। ठीक है, so these are the first indication of an approaching the cyclone. जैसे मैंने बताया कि अगर हंड्रेड किलोमीटर्स दूर भी है तो हमें पता चल जाएगा कि पानी में वेव्स आना शुरू हो गई हैं बहुत तेज़ी से, तो इससे ये समझ में आता है कि हाँ, यहाँ पर साइक्लोन आ सकता है। The water waves produces by the wind are so powerful that a person can not overcome them. इतनी तेज़ी से पानी आता है कि नॉर्मल पर्सन जो है उसको ओवरकम नहीं कर सकता, वो उसके साथ में कहीं पर भी बह करके चला जाएगा। The low pressure in the eye lifts water surface in the centre. अब ये जो लो प्रेशर पॉइंट जो कि आई में था, जो बीच वाला था, वो क्या करता है, पानी को कहाँ करता है? Lift the water surface in the centre, वो पानी को सेंटर में लेकर के आ जाता है। The rising water may be as high as three to twelve metres, और वहाँ जाकर के जो पानी है वो ऊपर उठता है, कितना? Three to twelve metre. It appears like a water wall moving towards the shore. इससे क्या समझेगा कि एक तरीके की इससे वाटर वॉल जो है वो शोर की तरफ क्रिएट होती जा रही है। As a result the sea water enter the low lying coastal area causing the severe loss of life and property. ठीक है, साइक्लोन की वजह से जो पानी है, ठीक है, वो काफ़ी ऊपर ऊपर उठने लग जाता है, जो कि हमारे कोस्टल एरियाज में या ऐसी सारी कोस्टल लाइंस में जाकर के एंटर हो जाता है, बहुत सारे चीज़ों को नुकसान करता है। It also you reduces the fertility of the soil. और साथ ही साथ ये जो पानी है जब हमारे शहर के अंदर आ जाएगा या फिर कोस्टल एरियाज में आ जाएगा तो वहाँ पर जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी को भी नुकसान करेगा। ऑब्वियस सी बात है, सॉल्ट कंटेंट जा करके मिल जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से सॉइल में कई चीज़ें चेंजेस आएगी, एसिडिक हो सकती है, ज़्यादा बेसिक हो सकती है, ठीक है। सो कंटिन्यूस हैवी रेनफॉल में फर्दर वर्जन the flood situation. और इसके कारण क्या हो सकता है, जब साइक्लोन आने वाला होता है तो बहुत तेज़ी से बारिश भी होती है और इस कंटिन्यूस रेनफॉल की वजह से कई सारी फ्लूड की सिचुएशंस जो है वो हो जाएगी। High speed winds occupying the cyclone can damage the houses, telephones, other communication systems, trees etcetera, causing the tremendous losses of life and property. और इस ये साइक्लोन आने की वजह से क्या क्या हो सकता है, हाई स्पीड Winds आएंगी। इन हाई स्पीड Winds की वजह से क्या होगा, हमारे जो घर है, टेलीफोन सिस्टम्स हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम्स हैं, सब कुछ खराब हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये जो साइक्लोन है इसको अलग-अलग जगह अलग-अलग नामों से जाना जाता है। A cyclone is known by different names in different parts of the world. It is called as hurricane in American continent and Philippines and Japan it is called the typhoon. ठीक है, साइक्लोन को टाइफून कहते हैं फिलीपींस और जापान में, याद रखिएगा, और हुरिकेन कहते हैं अमेरिकन कंटेंट में। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए याद रखिएगा। ठीक है, सो, आप देख सकते हो कि कहाँ कहाँ पर क्या कहते हैं। साइक्लोन अपने इंडिया में कहेंगे, ठीक है, टाइफोन आपके फिलीपींस या फिर जापान के एरियाज में, हुरिकेन यहाँ पर आता है। तो ये अलग-अलग क्या है आ, आ, जगह पर आने वाले Cyclones के नाम दिए हुए हैं। ठीक है, then एक और वर्ड आता है टॉर्नेडोज। ठीक है, तो ये जो टॉर्नेडोज है ये एक्चुअल में कहाँ जनरेट होते हैं, तो ये इंडिया में नहीं होता। ठीक है, so in our country they are not very frequent. A tornado is a dark funnel shaped cloud. याद रखिएगा क्या होता है, डार्क फनल शेप्ड क्लाउड होता है, यहाँ देख सकते हो आप। ठीक है, a tornado is a dark funnel shaped cloud that reaches from the sky to the ground, जो कि स्काई से ग्राउंड पर आता है। ठीक है, मतलब क्लाउड फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा और उससे नीचे की तरफ आता है। A violent tornado can travel at a speed of about 300 kilometre per hour. एक घंटे में 300 किलोमीटर चल देगा, इतना वायलेंट होता है ये। टॉर्नेडो May form within cyclones. ठीक है, अब ये Cyclones के कारण भी फॉर्म हो सकते हैं या फिर इटसेल्फ भी ये फॉर्म हो सकते हैं। Clear? So the whole coast line of India is vulnerable to cyclones, particular the east coast. ठीक है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा ईस्ट कोस्ट में जो है आपका, अ, Cyclones आ सकते हैं। The west coast of India is less vulnerable to cyclonic storms, both in terms of intensity and frequency of cyclone. West coast में ये जो आपका, अ, भारत है, अपना अपना जो इंडिया है, उसको इतना ज़्यादा साइक्लोन से नुकसान नहीं पहुंचेगा। वहाँ इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी ऑफ साइक्लोन ये दोनों ही कम होगी। ये दोनों इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं, इससे रिलेटेड फ्रेंडली ब्लैंक्स आपको देखने को मिल सकता है सॉल्यूशन में। ठीक है, तो जो को, आ, जो ज़्यादा इफेक्टिव है वो है ईस्ट कोस्ट, और वे-, वेस्ट कोस्ट जो है उस पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। क्लियर? सो आप देख सकते हो ये टॉर्नेडो का एक छोटा सा एग्जाम्पल है, या फिर एक डाई-, आ, पिक्चर, पिक-, पिक्चर आप देख सकते हो कि किस तरह से टॉर्नेडोज आते हैं। इंडिया में आपको कम मिलेगा, लेकिन बाहर देशों में ज़्यादा होता है। अब है इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स। अब कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस तरह से हमें सेफ्टी मेजर्स रखना चाहिए। तो सबसे पहले तो अपन ये देख लेंगे कि क्या किसी तरीके का इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जा सकता है साइक्लोन या विंड की स्पीड को जानने के लिए। तो the instrument that measures the wind speed is called the anemometer. ठीक है, एक एनेमोमीटर डिवाइस होता है जिसकी हेल्प से ये पता लगाया जाता है कि विंड स्पीड क्या है। और जो हमारे मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट होते हैं वो इसका यूज़ करके बताते हैं कि भाई अगर ज़्यादा विंड स्पीड आ रही है that means कि कहीं ना कहीं कुछ दिक्कत है। फिर वो सैटेलाइट और रडार की मदद से पता करते हैं कि कहीं साइक्लोन फॉर्मेशन हो रहा है क्या, जिससे आपके दे-, आपके शहर में वो ऑलरेडी बता देंगे कि साइक्लोन आने वाला है और आप लोगों को उस जगह को छोड़ करके जाना है या फिर जो भी शेल्टर बनाए हुए हैं वहाँ जाकर को, वहाँ जाकर के आपको रुकना पड़ेगा। So we have learn that All storms are low pressure system. Wind speeds play an important role in the formation of storms. It is therefore important to measure the wind speed. ठीक है? So the instrument that measure the wind speed is called an anemometer, right? So a cyclone forecast and warning surface. So सबसे पहले तो कौन-कौन सी चीज़ें इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स हो सकते हैं, तो आप ये देखिए कि साइक्लोन जब आने वाला होगा तो वार्निंग और फोरकास्ट जो है वो आपको जल्दी जल्दी मिलने लग जाएंगी, तो जो भी वो कह रहे हैं उसको फॉलो करना होगा। Rapid communication of warnings to the government agencies, the ports, the fisherman ships and to the general public. और इसके साथ साथ क्या होता है, जब आ, आ, सेफ्टी के लिए आपको देखना, आप ये देखोगे कि जहाँ पर भी साइक्लोन आता है वहाँ पर रैपिड कम्युनिकेशन होना शुरू हो जाता है कि, आ, वार्निंग्स देनी जा, देने लग जाती हैं हमारी गवर्नमेंट एजेंसीज, पोर्ट्स को, फिशरमैन्स को और हमारी जनरल पब्लिक्स को। Construction of cyclone shelter in the cyclone prone areas. साथ ही साथ क्या होता है कि जो साइक्लोन एरियाज होते हैं वहाँ पर शेल्टर बनाए जाते हैं, क्योंकि ऐसे कोई एरियाज हैं उसी जगह पर जहाँ पर ये साइक्लोन का इतना असर नहीं होगा, तो उन लोगों को वहाँ से वहाँ शिफ्ट करने के लिए शेल्टर बनाए जाते हैं। तो construction of cyclone shelter in the cyclone prone areas and administrative arrangement for moving people fast to the safer place. और साथ ही साथ क्या क्या होना चाहिए या होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट्स किए जाते हैं ताकि जो हमारे नॉर्मल लोग हैं उन्हें सेफ प्लेसेस पर लेकर जाया जा सके। So action on the part of the people. अब ये तो सारी चीज़ें क्या है कि हमारी गवर्नमेंट एजेंसीज करेंगी ही करेंगी, लेकिन अब हमें क्या-क्या करना चाहिए इस बात को ज़रा एक बार रिवाइज कर लेते हैं। So we should not ignore the warning issued by the meteorological department through TV, radio और न्यूज़पेपर। टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर से जो भी आपको बताई जाती है, जितनी भी इंफॉर्मेशन दी जाती है उसे फॉलो करना है। We should make necessary arrangement to shift the essential household goods, domestic animals and vehicles etcetera to safer place. अब आपको पता है कि भाई साइक्लोन आने वाला है तो फटाफट से जितनी भी इंपॉर्टेंट गुड्स हैं, खाने पीने का सामान, पानी पीने का, ये सारी चीज़ें स्टोर करके रख लें और अपने डोमेस्टिक एनिमल्स और व्हीकल्स को पहुंचाने की पूरी व्यवस्था कर लें कि कहाँ इनको भेजना है। Avoid driving on the roads through the standing water. Obvious सी बात है कि लोग चहलकदमी करना शुरू कर देते हैं जब बहुत तेज़ बारिश आती है या फिर ऐसा कुछ बाढ़ आती है, तो भाई ऐसा आपको बिल, आ, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये सभी आपकी जान के लिए थोड़ा मुसीबत बन सकती हैं। As floods may have damage the roads, इसीलिए और दूसरी चीज़ ये कि आपकी जो रोड्स हैं वो भी डैमेज मिल सकते, डैमेज हो सकते हो, या फिर अगर आप किसी ऐसे आ, रास्ते पर चले गए कि अचानक से बहुत तेज़ बारिश आ रही है, बहुत तेज़ पानी आ रहा है, तो आप डूब भी सकते हैं। तो आपको ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी है। Keep ready the phone numbers of all emergency services like police, fire brigade and medical centers. सारे इमरजेंसी नंबर आपके पास होना चाहिए। तो अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं, जैसे आप उड़ीसा में रहते हैं या उसके आसपास के एरियाज़ में जहाँ पे साइक्लोन आने की कंडीशन ज़्यादा हैं, तो आपको इन सारी चीज़ों के साथ रेडी रहना चाहिए जैसे ही आपको कहीं वार्निंग्स मिलना शुरू हो जाए, ठीक है। So some other precautions if you are not staying in a cyclone hit area, ठीक है। So if you are staying in a cyclone hit area, जैसे कि do not drink water that could be contaminated, always store drinking water for emergencies. ऐसी जगह पर पानी जो है हमेशा स्टोर करके रखें क्योंकि कभी भी इमरजेंसी हो सकती है। हम हमारा क्या वेदर कंडीशन है इसको कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि आपको पता है कि वेदर कुछ भी चेंज हो सकता है कभी भी। So do not touch wet switches and fallen power lines, जो भी आपके गीले स्विचेस हैं, है ना, या फिर पावर लाइंस अब ऐसी कंडीशंस में तो बढ़ी जाती हैं, तो उनको बिल्कुल भी टच ना करें।
Do not go out just for the sake of fun, fun के लिए बाहर ना जाएं। Do not pressurize the rescue force by making undue demands. अब यो जो भी रेस्क्यू टीम आ रही है आपको बचाने के लिए, उनको ज़बरदस्ती की डिमांड्स ना दें। Okay, cooperate and help your neighbours and friend, और इसके साथ साथ अपने नेबर्स नेबर्स और फ्रेंड्स को हेल्प करें। अब आ जाते हैं भाई सेफ्टी मेजरमेंट्स के बाद कि हमें क्या क्या प्रिकॉशन लेना है, कौन कौन से सेफ्टी प्रिकॉशंस हमारी गवर्नमेंट लेती है। अब हम उन चीज़ों के बारे में पढ़ लेते हैं कि भाई कौन सी एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि हमें ये बताती हैं कि किसी पर्टिकुलर एरिया में साइक्लोन आने वाला है। क्लियर? चलिए, so we use the satellite weather forecasting system to predict the cyclone formation in our atmosphere. हमारे एटमॉस्फेयर में कब साइक्लोन फॉर्मेशन होने वाला है, इसके लिए live satellite weather forecasting system बना हुआ होता है। ये live satellite weather forecasting system कुछ इस तरीके का होता है जैसे आप देख पा रहे हो। यहाँ पे आपके जीपीएस लगे होते हैं जगह जगह पर, जीपीएस सैटेलाइट होती हैं, कम्युनिकेशन के लिए मेन सैटेलाइट होता है। ये पूरा आपस में कम्युनिकेशन करके हमें वार्निंग दे देते हैं हमारे सेंटर पर, ठीक है, जिससे पता चल जाता है कि भाई कहीं पर साइक्लोन वाली कंडीशंस बन रही है। The modern radar system and other uh, weather prediction equipments also helps us to predict the cyclone in our atmosphere. इसके साथ साथ जो भी रडार सिस्टम है उसकी मदद से भी पता लगाया जाता है कि कहाँ कहाँ पर साइक्लोन आने वाला है। A cyclone alert or cyclone watch is issued is issued 48 hours, uh, hours in advance for any expected storm, and a cyclone warning is issued 24 hours in advance. ठीक है, ये जो साइक्लोन अलर्ट है वो पहले ही बता दिया जाता है कि 48 आवर्स मतलब दो दिन पहले ही बता दिया जाता है कि भाई आने वाला है साइक्लोन, कि हो सकता है कि स्टॉर्म आए, और साइक्लोन की वार्निंग जो है वो एक घंटे एक दिन पहले आपको पता चल जाएगी। ठीक है, so the message is broadcast every hour और हाफ आवर when and और a half hour when a cyclone is near the coast. हर और एक एक करके बिल्कुल बताते जाते हैं कि भाई कोस्ट के बिल्कुल आसपास है, एक घंटे में आ जाएगा, आधे घंटे में आ जाएगा, तो आप अपनी जगह से चले जाएं, है ना। तो ये वार्निंग जो है वो सारी आपको कहाँ से मिलती है, ब्रॉडकास्ट होती है, किसकी मदद से, सैटेलाइट की मदद से हमें पता चलती जाती हैं। Several national and international organization cooperate to monitor the cyclone related disaster. ठीक है, और इसी की मदद से, सैटेलाइट की मदद से या ब्रॉडकास्टिंग की मदद से हम क्या कर सकते हैं, हमारे पूरे इंडिया में पता चल जाएगा, आसपास के सारे देशों को पता चल जाता है, जिसके कारण वो कई तरीके के उनमें जो ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो फिर हेल्प भेजना शुरू कर देते हैं ताकि लोगों को शेल्टर, फूड, ये सारी प्रॉब्लम्स ना हो। ठीक है, तो भाई ये सारे तो कुछ ज़रूरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे जो कि इस चैप्टर के थे।
अब उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में भी हम रिवाइज कर लेते हैं जो कि इस चैप्टर से रिलेटेड हैं। जैसे air around us exert pressure, हमारे आसपास जो एयर है वो हमारे ऊपर प्रेशर एग्जर्ट करती है। Air expand on heating and contract on cooling, air जो है वो हीट होने पर क्या होती है, एक्सपांड होगी और कॉन्ट्रैक्ट होगी कूलिंग पर, ठीक। And warm air rises up whereas the comparatively cooler air tends to sink towards the earth surface. Warm air जो है वो ऊपर की तरफ जाती है और जो ठंडी हवाएं हैं वो अर्थ सरफेस की तरफ कॉन्ट्रैक्ट होकर के नीचे आती हैं। Warm air rises, air pressure at that place is reduces and the cooler air moves to that place. जब वार्म एयर ऊपर की तरफ जाती है तो वहां पर लो प्रेशर बन जाता है और जो हॉट एयर है और जो कोल्ड एयर है, कूल एयर उस पॉइंट पर आने की कोशिश करती है। The moving air is called the wind, ये भी हम पढ़ चुके। Uneven heating on the earth is the main cause of the wind movement. Wind carrying water vapour bring rain, जो विंड पानी को ऊपर लेके जाती है उसी की वजह से रेन आती है। High speed winds and air pressure difference can causes the cyclone. High speed winds और एयर प्रेशर के बीच में जो डिफरेंस होता है उसकी वजह से साइक्लोन आते हैं। It has become easier to monitor cyclone with the help of advance technology like satellite and radars. Self-help is the best help. There it is better to plan in advance and can be ready with the defense against any approaching cyclone. तो वेल ये सारी चीज़ें हमने हमारे इस वीडियो में रिवाइज करी हुई थी। ओके, सो इसके अलावा जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिलेटेड टू ए साइक्लोन, चलिए उसको देख लेते हैं। The following flow chart will help you to understand the phenomena that lead to the formation of cloud and falling of rain, creation of storms and cyclone. यहाँ पर एक flow chart बना हुआ है जिसकी मदद से आपको ये समझ में आएगा कि कैसे ये जो साइक्लोन है या wind Storms है ये आ जाते हैं। सबसे पहले तो difference of temperature between two region, किसी भी दो रीजन के बीच में अगर टेम्परेचर डिफरेंस है, ठीक है, तो इसकी वजह से सबसे पहले ये कहानी शुरू होती है। एक जगह हो गया लो प्रेशर पॉइंट और एक जगह हो गया हाई प्रेशर पॉइंट। तो सबसे पहले कहानी की शुरुआत कहाँ से होती है? Difference of temperature between the two region. Then sets convection in airs, ठीक है, कन्वेक्शन होने लग जाता है एयर का। Warm air rises creating a low pressure area, cool air cover the to low, covers the low pressure area. Warm air ऊपर उठेगी जिससे लो प्रेशर एरिया बनेगा और उस लो प्रेशर एरिया में ठंडी हवाएं जाना शुरू हो जाएगी। फिर कहाँ आगे बढ़ते हैं भाई? Warm air rises, cools and the water vapour condense to forms cloud. Warm air जब ऊपर जाती है तो अपने साथ पानी को लेकर के जाती है जिससे पानी ठंडा होता है और क्लाउड का फॉर्मेशन करता है। The bigger water drop in the cloud fall to the ground as rain, hail और स्नो। और यही जो क्लाउड है वो नीचे पानी के फॉर्म में अपने आप को खाली करता है या पानी जो है वो ऊपर बारिश के फॉर्म में नीचे आ जाता है। Falling water droplet and rising air movement vigorously to produce the thunderstorm. और अगर यही प्रोसेस बहुत ही विगरसली हो, बहुत ही फटाफट, बहुत तेजी से हो, तो इसकी वजह से थंडरस्टॉर्म्स प्रोड्यूस हो जाएंगे।
Under certain weather condition storms में डेवलप इनटू साइक्लोन, और किसी इसी को ही साइक्लोन का रूप कह सकते हैं। अगर और कोई वेदर कंडीशन होती है और ज़्यादा लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाएगा तो साइक्लोन भी आ सकता है। तो मतलब बेसिकली थंडरस्टॉर्म या साइक्लोन की जो कहानी है वो लो प्रेशर और हाई प्रेशर पॉइंट से ही स्टार्ट होती है। इसी के साथ हम खत्म करते हैं हमारा revision of chapter number 8। I hope आपको ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अगर आप किसी पॉइंट को और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे प्रीवियस Video देख लीजिए, चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख लीजिए, जिसमें आपको हर चीज़ और डिटेल में समझाई गई है। ये रिवीजन Video है तो इसको ज़रूर देखिएगा एग्जाम से पहले, ताकि आप अच्छे तरीके से एग्जाम को, एग्जाम में इससे रिलेटेड आंसर्स दे पाएँ। वेल, अगर आपको वन शॉट रिवीजन Video देखना है बाकी किसी और चैप्टर्स के साइंस के, तो आप देख सकते हैं by using W W dot magnet brains dot com. आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ क्लासेस और वन शॉट रिवीजन दिखेगा, जहां पर वन शॉट रिवीजन है उस पर क्लिक कर दीजिए, तो साइंस के जितने भी आपके वन शॉट रिवीजन्स हैं वो आप देख सकेंगे। वेल, अगर आपको Video देखने के बाद पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करिए, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और इसे शेयर करिए अपनी सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, ताकि वो भी अच्छे नंबर ला सके, वो भी पढ़ लें, एक बार रिवाइज कर लें। साथ ही साथ आप चैनल को शेयर करिए दूसरे स्टूडेंट्स के साथ जो आपसे शायद थोड़ी बड़ी या छोटी क्लास में हो, क्योंकि हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class 12th। यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, कंप्लीट Chapter Revision मिलेगा, पूरे क-, चैप्टर का डिटेल्ड, अ, एक्सप्लेनेशन मिलेगा, साथ ही साथ सॉल्यूशंस, ncert के, एग्जाम्पलर के, सब कुछ है। और भी सारे एग्जाम्स प्रिपरेशन से हमने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड किए हुए हैं, तो आप देख सकते हैं by W W dot magnet brains dot com. और चैनल को अगर सब्सक्राइब करेंगे तो सारी डिटेल आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगी, तो सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे आपको हमारे नेक्स्ट Video में। Till then stay happy, stay healthy, thank you so much.